रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। प्राइम डिबेट में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। देश की राजनीति में हलचलें लगातार बढ़ती चली जा रही है। कभी राहुल गांधी के कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में दिए गए बयान पर चर्चा चलती है, कभी उनकी लोकसभा की सदस्यता रद्द होने के बाद बयान चलते हैं, कभी सत्याग्रह की बात होती है तो कभी चुनावों की बात होती है। और फिलहाल जो बात हो रही है वो हो रही है निकाय चुनाव की। निकाय चुनाव की सरगर्मियां शुरू इसलिए हो चुकी है कि यहाँ पर जो आरक्षण सूची है वो यहाँ पर जारी कर दी गई है। आज नगर विकास मंत्री ए.के. शर्मा ने उत्तर प्रदेश निकाय चुनाव को लेकर जो अधिसूचना थी वो जारी कर दी है आरक्षण की, और तमाम ऐसी बातें सामने निकल के आई हैं जिसको लेकर अब सरगर्मियां यहाँ बढ़ती नजर आ रही हैं। खैर, यहाँ मुद्दा निकाय चुनाव का भी है और साथ ही साथ यहाँ पर यह भी है कि निकाय चुनाव से पहले लगातार जो बैठकों का दौर जारी है उसके अलग मुलाकातों का दौर भी लगातार जारी है। मुलाकातों के दौर की अगर बात करें तो आज परिवहन राज्य मंत्री दयाशंकर सिंह और सुभाषपा प्रमुख ओम प्रकाश राजभर की मुलाकात हुई, बयान आए और मुलाकात के बाद जिस तरह से चर्चाएं हुई कि ये जो मुलाकात है इसका मेन उद्देश्य क्या है। ओम प्रकाश राजभर का कहना था कि ये एक शिष्टाचार मुलाकात है, पर इसके पहले भी उनकी तमाम तरह की शिष्टाचार मुलाकातें होती रहती हैं। ब्रजेश पाठक के साथ तो कभी वो राष्ट्रपति चुनाव के होने वाले भोज में सम्मिलित होने चले जाते हैं, तो कभी अखिलेश यादव को यहाँ पर एसी में ना बैठने की सलाह देते रहते हैं। खैर, अगर शिष्टाचार मुलाकात है तो ये सपा प्रमुख के साथ क्यों नहीं होती है, जब से गठबंधन में अलग हुए हैं? कांग्रेस के साथ क्यों नहीं होती है और तमाम बड़े नेताओं के साथ क्यों नहीं होती है? इनकी शिष्टाचार मुलाकात केवल बीजेपी के साथ क्यों होती है, ये भी बड़ा प्रश्न है। खैर, शिष्टाचार मुलाकात हो या राजनीतिक मुलाकात हो, ये ओम प्रकाश राजभर जानते हो, ये जानते हो दयाशंकर सिंह। फिलहाल हम तो इतना जानते हैं कि जहां जुड़ाव होता है वहां गठबंधन होता है, और जहां गठबंधन होता है वहां चुनाव होता है, और जहां चुनाव होता है वहां अलगाव भी होता है। फिलहाल ओम प्रकाश राजभर के साथ व्यवस्था यही चल रही है कि पहले बीबी के साथ, उसके बाद सपा के साथ, और फिलहाल अब कहाँ पटकथा उनकी बनने जा रही है, बीजेपी के साथ या फिर निकाय चुनाव अकेले लड़ेंगे। खैर, निकाय चुनाव महत्वपूर्ण चुनाव है, 762 निकाय में चुनाव होना है, 545 नगर पंचायत, 17 नगर निगम और 200 नगर पालिका। स्थिति क्या होगी, चुनाव कौन जीतेगा, ये फिलहाल भविष्य के घर में निहित है। पर ओम प्रकाश राजभर के बयानबाजी एक अलग तरह की सरगर्मियां बढ़ा देती हैं। यहां तक कि बयानबाजी के समय उन्होंने ये भी कह दिया कि किसी दलित की बेटी को यहां पर पीएम बनाना चाहिए। खैर, बयान क्या है, चर्चा क्या है, इस बयान पर चलते हैं, चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। जी।
तो बिना वोट वाले का गठबंधन अखिलेश जी बना रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी को जिताने के लिए काम कर रहे हैं। तो वोट वाले के यहाँ क्यों नहीं गठबंधन कर रहे हैं, क्यों गुमराह कर रहे हैं? ये गुमराहियत का काम बंद करें। बिना वोट वालों से यूपी में जो लोग वोट नहीं दिला सकते उनसे गठबंधन करके वो किसको धोखा देना चाहते हैं, इस बात के लिए मैं बोलता हूँ।
तो यहाँ गठबंधन किसके साथ हो रहा है, कौन किसको धोखा दे रहा है, कौन विपक्ष में एकता में जाएगा, कौन यहाँ अकेले चुनाव लड़ेगा, बहुत समय बाद पता नहीं चलने वाला है। ये आपको अगले महीने पता चल जाएगा, हो सकता है इसी महीने आपको पता चल जाएगा, क्योंकि उम्मीद की जा सकती है कि अप्रैल के दूसरे महीने में चुनाव आयोग चुनाव की घोषणा भी कर सकता है। खैर, चर्चा वैसे महत्वपूर्ण है। ओम प्रकाश राजभर की मुलाकात, बैठकों का दौर जारी और निकाय चुनाव के आरक्षण की अधिसूचना जारी हो चुकी है। सभी पार्टियां तैयारी में लगी है और तैयारी करनी भी चाहिए। 24 से पहले उत्तर प्रदेश में ये सेमीफाइनल माना जाएगा। मेहमान जुड़े आपको रूबरू कर प्रवक्ता भाजपा से विवेक श्रीवास्तव अपने पक्ष रखेंगे, मोहम्मद इखलाक समाजवादी पार्टी अपनी राय करेंगे, वेद प्रकाश मिश्रा आरएलडी से अपनी बात रखेंगे, प्रवक्ता सुभाषपा से दयाराम भार्गव अपनी बात रखेंगे, प्रवक्ता आपसे तरुणमा श्रीवास्तव या अपनी बात रखते नजर आएंगे। आप सभी का इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है। तो मेरा पहला सवाल रहेगा, वो रहेगा प्रवक्ता सुभाषपा से। दयाराम भाई, मुलाकात हुई, चर्चाएं हुई, अब ये शिष्टाचार मुलाकात है कि राजनीतिक मुलाकात है कि गठबंधन की मुलाकात है, पता नहीं।
जी
मुलाकात तो है और मुलाकात कभी बेउद्देश्य नहीं होती। और दूसरी तरफ जिस तरह से समाजवादी पार्टी को लगातार यहाँ पर आप अटैकिंग भूमिका में रहते हैं, जब से गठबंधन से अलग क्या हुए हैं तब से आप बिल्कुल भी रियायत नहीं दे रहे हैं और समय समय पे आप उनको सलाह भी देते रहते हैं और समय समय पर कटाक्ष भी करते रहते हैं। इस मुलाकात की क्या मायने हैं? और निकाय चुनाव की सूचना जारी हो गई है आरक्षण की, जल्दी चुनाव की सूचना जारी हो जाएगी, पर कहीं ना कहीं जो मेन प्रश्न सुभाषपा और तमाम लोगों के सामने है कि सुभाषपा जाएगी कहाँ, बीजेपी के साथ अकेले या पुराने ढर्रे पर, यहाँ पर पुराने साथियों के साथ नजर आएगी, कैसे देखते हैं?
देखिए गौरव है, सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी उत्तर प्रदेश के 25 करोड़ जनता के साथ में है।
जी। अच्छा।
आपने देखा होगा आदरणीय नेता ओम प्रकाश राजभर जी ने साफ कहा है कि निकाय चुनाव हम अकेले लड़ेंगे।
अच्छा।
अब रही बात मिलने मिलाने की,
जी।
मिलने मिलाने की सभी नेता मिलते हैं, लेकिन अब कहावत बन गई है ना कि अगर कहते हैं ना, गांव में एक कहावत है ना कि गरीब की लड़की और सबकी भौजाई, गरीब घर की लड़की होती है ना तो सबकी भौजाई।
हाँ जी, अच्छा, ये कौन सी बात है?
भाई हम छोटे दल हैं, सुन तो लीजिए, सुन तो लीजिए, सुन तो लीजिए, एक मुहावरा मैं आपको तो सुन तो लीजिए।
गरीब कौन है या गरीब कौन है बता दीजिए। हाँ सुना दीजिए। अच्छा
अब हम छोटे दल हैं, जाहिर सी बात है विपक्ष में समाजवादी पार्टी बड़ा दल है, बड़ा दल तो दिखा नहीं सकती नेता।
अच्छा, अभी आप बोल रहे थे 25 करोड़ जनता आपके साथ में है, अभी आप बोल रहे छोटे दल है, मुझे समझ में नहीं आ रहा क्या कहना चाहते हैं आप,
सुन तो लीजिए भाई, सुनो तो सुनोगे नहीं, सुनो ना श्रीवास्तव भाई, मेरा जो कहने का तात्पर्य है, नेताजी ने क्या कहा?
सुना दीजिए। हाँ सुना दीजिए
नेताजी ने कहा आदरणीय अखिलेश यादव को उत्तर प्रदेश में गठबंधन करना चाहिए।
जी। हाँ।
वोट कौन उत्तर प्रदेश में दिला सकता है?
हाँ।
बसपा है, कांग्रेस है।
हम्म
अब आप तेलंगाना चले जाते हैं केसीआर से मिलने, अब आप पश्चिमी बंगाल चले जाते हैं जो है ममता बनर्जी से मिलने।
हम्म
क्या वो लोग यहाँ उत्तर प्रदेश में आके जो है वोट दिलवा सकते हैं?
हम्म अच्छा,
वोट देने का काम उत्तर प्रदेश की जनता करेगी। और सबसे महत्वपूर्ण बात है, सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है, सुन तो लीजिए, तो लीजिए गौरव भाई, सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है कि दिल्ली का रास्ता जो है उत्तर प्रदेश से निकलता है और देश की सर्वाधिक सबसे बड़ा लोकसभा देने वाला, सांसद देने वाला जो है उत्तर प्रदेश 80 है।
तो आपको दर्द क्यों हो रहा है? अरे आपको दर्द क्यों हो रहा है? सुना दीजिए। अच्छा। अच्छा।
यहाँ पे दिल्ली का दशा और दिशा तय करता है। तो अखिलेश जी या तो गुमराह है या तो उनको ये समझ में नहीं आ रहा है।
अच्छा। अच्छा, तो सलाह दे दीजिए आप।
तो आदरणीय नेताजी ने ठीक तो कहा है कि आप सपा और कांग्रेस के साथ क्यों नहीं गठबंधन करते।
अच्छा।
इसका मतलब यह है कि भारतीय जनता पार्टी को जिताने के लिए आप केसीआर से मिलने जा रहे हैं, ममता बनर्जी से मिलने जा रहे हैं।
अच्छा। अच्छा।
दूसरी बात, आपने कहा दयाशंकर से मिलने की बात है।
हाँ।
आप देखिए, दयाशंकर जो है परिवहन मंत्री हैं उत्तर प्रदेश के, और माननीय नेताजी अपने विधानसभा से गाजीपुर से जहूराबाद से आते हैं, वो बलिया से आते हैं।
अच्छा। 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 अच्छा।
दोनों का अलग बलग का बिल्कुल अलग बगल का मामला है।
अच्छा। अच्छा।
आप देखेंगे पूर्वांचल का जो रोड बन रहा है, एक्सप्रेसवे जो बन रहा है, वही उनका क्षेत्र जो विधानसभा जहूराबाद में कासिमाबाद क्षेत्र है, आज तक वहां बस अड्डा नहीं बना है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
नेताजी ने वही बात तो करी थी, सपा बसपा तो, सपा ने तो 4 बार सरकार बनाई, क्यों नहीं बस अड्डा बनाया?
अच्छा। अच्छा।
बसपा ने 4 बार बनाई, क्यों नहीं?
अच्छा।
कांग्रेस भी सरकार बनाई, क्यों नहीं बनाया?
लाइट।
कहने का मतलब आज उत्तर प्रदेश में सरकार भारतीय जनता पार्टी की है।
हम्म।
जिस विभाग के मंत्री है जिसके द्वारा काम हो सकता है, नेताजी से मुलाकात होती रहती है। और नेता जितने बड़े नेता हैं गौरव भाई, सबका आपस में मिलन होता है।
अच्छा। हम्म।
मैंने कई बार आपके चैनल के माध्यम से कहा, जब माननीय अखिलेश यादव
अरे सपा प्रमुख से मिल लीजिए आगे कभी भाई, हम लोग कुछ नहीं बोलेंगे। सपा प्रमुख से मिला आइए भाई, हम लोग कुछ नहीं बोलेंगे।
जी
सपा प्रमुख से भी मिल लीजिए।
नहीं, क्यों नहीं मिलते थे? हम मिलने मिलाने की क्या बात है।
हाँ।
अभी आपको हम बता दें, लखनऊ विधानसभा में सबसे बड़ी विपक्ष की भूमिका विपक्ष की पार्टी समाजवादी पार्टी।
हम्म। अच्छा।
आज तक छोटे दलों को माननीय आदरणीय अखिलेश यादव जी ने छोटे दलों को बैठा करके कभी एक कप चाय नहीं पिलवाया।
अच्छा।
इससे क्या दिखता है? आप बड़े भाई हैं, बड़ी भूमिका निभाइए ना
चलिए मैं बोल रहा अखिलाख भाई चाय पिलवाइए भाई, बोल देता हूँ अखिलाख भाई को, बोलेंगे, बोलिए बोलिए, बात करिए, पूरी बात करिए, बोलिए।
जी।
दयाराम भाई बोलिए।
तो मेरा जो कहने का तात्पर्य है कि उत्तर प्रदेश में अगर वोटर जो है जिसको जिताने हराने की भूमिका उत्तर प्रदेश की 25 करोड़ जनता करेगी, तो फिर आपको उत्तर प्रदेश छोड़ के जाने की जरूरत क्या है?
जी। अच्छा।
सबसे बड़ा मेन फैक्टर आता है। लेकिन गौरव भाई, सारी समस्या समाजवादी पार्टी की है, केवल ये गुमराह करते हैं।
अच्छा।
ये कहते हैं कि हम बीजेपी के साथ जा रहे हैं, बीजेपी का सहयोगी है। ये खुद नहीं तय कर पा रहे हैं कि अब आप बसपा और कांग्रेस के साथ नहीं जा रहे हो तो आप किसको जिताने का काम कर रहे हो?
हाँ। अच्छा ठीक है।
क्यों नहीं अगर 2024 का आप दिल्ली की रास्ता तय करते हो तो बसपा और कांग्रेस को साथ लेकर के चुनाव में आइए।
अच्छा ठीक है, ठीक है, ठीक है। अच्छा। अच्छा, आप अखिलेश यादव केसीआर से मिले, ममता बनर्जी से मिले, तो आपको बड़ा दर्द हुआ। आप भी तो बिहार पटना में गए थे रैली करने के लिए, वहाँ कौन सी राजनीति करने गए थे? वहाँ निकाय चुनाव है क्या?
नहीं, हम तो देखिए सुनिए, मैं वहां भी बताता हूं।
हाँ सुना दीजिए।
पटना की रैली में सावधान यात्रा के माध्यम से उत्तर प्रदेश के 75 जिलों से होते हुए हम पटना के गांधी मैदान में जाकर के वहां के मुख्यमंत्री को बताने का काम किया।
हाँ।
जब वो भारतीय जनता पार्टी के गठबंधन में थे तो कह रहे थे हम जातिवार जनगणना कराना चाह रहे हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी जो इसको करने नहीं दे रही है।
हाँ। अच्छा, आप गए थे ना, पटना गए थे ना?
तो अब सुन तो लीजिए, अब सुन तो लीजिए, सुनो गौरव भाई, सुनो तो सुन तो लीजिए गौरव भाई, हमने वही आदरणीय नीतीश कुमार जो मुख्यमंत्री हैं उनको नेताजी ने बताने का काम किया, आप पिछड़ों के नेता हो, आप जातिवार जनगणना कराइए, वो करा रहे हैं।
पटना गए थे ना, उत्तर प्रदेश छोड़कर पटना गए थे ना, तो वो भी चले गए कलकत्ता, क्या दिक्कत है भाई? सुना दीजिए। हाँ सुना दीजिए। अच्छा अच्छा, हाँ,
कम से कम नेताजी ने ललकारा तो बिहार में जातिवार जनगणना हो रहा है, तो इसमें क्या दिक्कत है आप बताएं। अगर नेता है, पिछड़ों के नेता है, तो पिछड़ों के हक अधिकार को अगर आवाज उठाना चाहिए तो हर किसी को उठाना चाहिए।
ठीक
लेकिन ये काम समाजवादी पार्टी नहीं करेगी, ये बसपा नहीं करेगी, कांग्रेस नहीं करेगी, भारतीय जनता पार्टी भी नहीं करेगी, मैं तो कह रहा हूं।
ठीक है, ठीक। बहुत दर्द है, बहुत दर्द है, सपा से बहुत दर्द है। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। विवेक श्रीवास्तव, विवेक भाई, यहाँ तैयारी चल रही है और यहाँ पर बैठकों का दौर जारी है। ये तो बोल रहे हैं शिष्टाचार मुलाकात है, अब शिष्टाचार है या राजनीतिक है ये आप भी जानते होंगे और शायद सुभाषपा प्रमुख भी जानते होंगे। पर जिस तरह से लगातार समाजवादी पार्टी पे ये हमलावर है, वो कलकत्ता जाते हैं, इनको दर्द होने लगता है, खुद बिहार पटना होकर आते हैं, कोई बात नहीं भाई। अगर कोई आदमी अपना संगठन को विस्तार कर रहा है, पार्टी को मजबूत कर रहा है, 24 की तैयारी कर रहा है, अपनी भूमिका बना रहा है, तो समस्या क्या है?
गौरव जी,
हम्म
शिष्टाचार मुलाकात है या राजनीतिक मुलाकात है?
हम्म
अब अगर दयाराम जी कह रहे हैं कि भाई वो शिष्टाचार मुलाकात है, क्षेत्र के कुछ
हम्म हम्म
कार्यों को, कोई विषय को लेकर मुलाकात है, तो उनकी बात पे संदेह जाहिर करने का कोई औचित्य नहीं होता।
हम्म अच्छा ठीक है।
मंत्री हैं दयाशंकर जी, लोकप्रिय मंत्री हैं और मिलने जुलने के लिए, लोगों से बात व्यवहार संबंधों के लिए जाने जाते हैं।
हम्म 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 हम्म
ऐसे में उनका मिलना कोई इस तरह की बात पे नहीं राजनीति होनी जानी चाहिए।
अच्छा। हम्म
स्वाभाविक है, नेता है दोनों लोग, मुलाकात होती रहती है।
अच्छा
अब जिससे जिसके मन मिलेगा उसके पास आदमी जाता है, जिससे जिसका मन नहीं मिलेगा उसके पास नहीं जाता है।
अच्छा। हम्म
दयाराम जी ने जो अखिलेश यादव जी के लिए सलाह दी, अब चूँकि ओम प्रकाश राजभर जी उस गठबंधन से निकल के आए, उनको थोड़ी बहुत चिंता रहती है कि कुछ अखिलेश यादव जी का भी भला हो जाए।
हम्म अच्छा अच्छा अच्छा, भला हो जाए, चिंता रहती है, क्या बात, अच्छा क्या बात है।
उस दृष्टिकोण से वो सलाह तो सही देते हैं कि भाई जहां आप जा रहे हैं वहाँ का यहाँ कुछ है नहीं, आपका वहाँ कुछ है नहीं, तो उन गठबंधनों का यहाँ कुछ होना जाना है नहीं।
अच्छा जी बिल्कुल
तो जिस तरह के गठबंधनों में आप दौड़ रहे हैं, उस गठबंधन का ना आपको वहाँ लाभ मिलना, ना उस गठबंधन का लाभ आपको यहाँ मिलना है।
जी। अच्छा
ये हवा हवाई गठबंधन, इनका कोई ज़मीन पे औचित्य नहीं है।
अच्छा
इसको आप कहीं ज़मीन पर रिजल्ट में तब्दील कर पाएंगे।
जी हम्म
हाँ, दयाराम भार्गव जी ने जो एक मुहावरा जो कहा शुरू में, उसको थोड़ा करेक्ट करना चाहूँगा।
हाँ हम्म
उन्होंने कहा कमज़ोर की बेटी, ये ठीक नहीं है, गरीब की बेटी।
हाँ जी
वो मुहावरा है कमजोर की लुगाई गांव भर की भौजाई लगती है, तो कम से कम गरीबों को उनकी लड़कियों के बारे में इस तरह की टिप्पणी छोड़ देगा, जब तक मुहावरा सही ना रहे उसका इस तरह का प्रयोग नहीं करना चाहिए, इससे एक गलत संदेश जाता है।
जी बिल्कुल, हाँ भूल गए होंगे। लीजिए, जहाँ प्रेम कर रहे थे वही उन्होंने ही आपको कटाक्ष कर दिया।
ठीक है, वो हंसी मजाक का संबंध है, लोग गांव में उससे हंसी मजाक करते रहते हैं और पहलवान की बीवी से को सब पाँव छूते हैं, सही बात है व्यवहारिक रूप से, तो वो अलग विषय है, लेकिन उसको इस तरह से इंटरप्रेट नहीं करना चाहिए।
जी जी। उन्होंने पूछा भी गरीब कौन है तो बताया नहीं कुछ, बोल रहे हम छोटे दल हैं।
न ओम प्रकाश जी कमज़ोर है, न ओम प्रकाश जी गरीब हैं, न ओम प्रकाश जी के बारे में उनको इस तरह की टिप्पणी करनी चाहिए।
क्या बात
और दल के नेता हैं इनके, अपनी बात कहने के लिए, अपनी बात डंके की चोट पर सदन में कहने के लिए जाने जाते हैं, उनकी बात को सम्मान करें, उनके बारे में इस तरह का उदाहरण देना ठीक नहीं।
जी, भावना बह गए। क्या बात है,
दयाराम जी ने थोड़ा सा मुहावरे के चयन में त्रुटि की, ऐसा नहीं करना चाहिए।
भावना बह गए वो। जी जी ठीक है
उनके नेता हैं भाई, वो कहीं भी जाने के लिए स्वतंत्र हैं, सत्ता पक्ष और विपक्ष के अलावा भी अपना पक्ष रखने के लिए जाने जाते हैं और उनके बातों को लोग जो आवश्यकता समझ में आती है लोग उसको शामिल भी करते हैं अपनी चीज़ों में।
जी। अच्छा जी।
तो ऐसे में उनके लिए इस तरह की टिप्पणी ठीक नहीं है। वो हमारे पक्ष में हो, विपक्ष में हो, हमारे कभी साथी रहे कभी विरोधी रहे, वो अलग विषय है, लेकिन वो नेता हैं और ज़मीनी हकीकत है कि उनका एक अपना जनमानस में प्रभाव है और मजबूती से वो क्षेत्र में हैं, वो अपने क्षेत्र की जनता के लिए चिंता करते हैं, दौड़ते हैं, काम करते हैं। ठीक है, हमारे विरोधी हैं, हमारे पक्ष में कभी रहते कभी नहीं रहते हैं, लेकिन उनकी सलाहों जी नहीं, ठीक है, बुला कभी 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 पक्ष में रहते कभी विरोध में रहते, ये उनका व्यक्तिगत दृष्टिकोण है।
अच्छा अच्छा, ये विरोधी मत बोलिए आप, विरोधी मत बोलिए, मुलाकातें लगातार जारी हैं, आप विरोधी बोल रहे हैं, सपा में चले जाएंगे फिर वो। अच्छा अच्छा
और लोकतंत्र में ऐसे मत के लिए भी स्थान है कि जो आपके पक्ष में हो चाहे विपक्ष में हो या दोनों में ना हो, ऐसे भी मत का सम्मान होना चाहिए।
अच्छा अच्छा अच्छा
सदन में उनकी बात का सम्मान होता है और उसके लिए जाने जाते अपनी बात रखने के लिए, तो उनको इस तरह के मुहावरा उनके ऊपर ना चस्पा करें।
अच्छा
ठीक है, वो मिले दयाशंकर जी से, अपने क्षेत्र का कोई कार्य है, कोई है, वो मंत्री है, मंत्री का काम है मिलना, जनता की समस्याओं का समाधान करना, और वो जनप्रतिनिधि ओम प्रकाश जी अगर गए हैं लेकर के तो उनकी बात सुनी जाएगी, उन पर काम होगा और ये होता रहता है, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है।
अच्छा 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 अच्छा
हाँ, जो सलाह उन्होंने अखिलेश जी के लिए दी है ओम प्रकाश जी ने, वो भी गंभीर है, उस पर भी अखिलेश जी को भी उस पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए कि ओम प्रकाश जी अनुभवी नेता हैं और बहुत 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 देखिए बहुत ज़मीन से, बहुत ग्राउंड लेवल से यहाँ तक का उन्होंने सफ़र तय किया है।
अच्छा। ये सलाह देते रहते तो यहाँ पर लगाव हो गया था। अच्छा
और अगर उनके आप जीवन को देखेंगे, हमारे आज पक्ष में नहीं है, ये सत्य बात है, लेकिन नहीं ठीक है, मुलाकातें होना चाहिए, लेकिन आज हमारे गठबंधन के सदस्य वो नहीं है।
हाँ, ये मत बोलिए पक्ष में नहीं है भाई, बीबी भाई लगातार मुलाकातें जा रही हैं भाई। अच्छा,
परंतु जिस जमीनी धरातल से ओम प्रकाश जी ने यहाँ का सफ़र तय किया है, वो प्रेरणादायी जीवन है उनका, उससे लोगों को प्रेरणा लेनी चाहिए।
अगर होने वाले तो भी नहीं होंगे यार, ऐसे बोलेंगे आप। चलिए
और ये हम अपने कार्यकर्ताओं के लिए भी कहते हैं, विरोधी दलों के कार्यकर्ताओं के लिए भी कहते हैं, और अगर उनके जीवन से लोग कुछ सीख सके तो अच्छी बात होगी।
अच्छा ठीक है
और दयाराम भार्गव जी को भी उससे प्रेरणा लेनी चाहिए।
ठीक है ठीक है। इखलाक भाई, भाई दयाराम भाई बड़े नाराज हैं आपसे। शुरुआत में पहला जो उनका होता है वो सपा पे बोलते हैं, बड़ा दर्द दिया आपने, खैर दर्द जो भी हो, सलाह भी दे रहे हैं, उनके राष्ट्रीय अध्यक्ष भी सलाह दे रहे हैं और स्वयं भी सलाह दे रहे हैं, इस तरह मत किया करिए। और जहां से आपका कुछ होने वाला नहीं है उस गठबंधन से आपको क्या फायदा होने वाला है? भाई अधिसूचना जारी हो गई आरक्षण की, चुनाव भी जल्दी सूची जारी होगी, उसकी लिस्टिंग जल्दी जारी होगी। पर जो सबसे महत्वपूर्ण बात है कि ओम प्रकाश राजभर लगातार जो राजनीतिक सरगर्मियां हैं उसको बढ़ाए रहते हैं, चर्चा बने रहते हैं और समय समय पे आपको सलाह भी देते रहते हैं। तो दर्द उनको बहुत है और इस दर्द को अगर अलग भी करते हैं तो निकाय चुनाव के लिए समाजवादी पार्टी क्या भूमिका होने वाली है, क्योंकि यहाँ पर लगातार जो गहमा गहमी है उसका माहौल जारी है। मोहम्मद इखलाक जी जी।
गौरव भाई, मैं अभी सुन रहा था दयाराम भाई की बात। चलिए, सपा से उनकी नाराजगी है, सपा की वो चाय कह रहे हैं सपा नहीं पिलाते, तो बेशक हम लोग चाय पिलाते हैं, चाहे हमारे साथी हों या विरोधी हों। ये आदर्श हमने, गौरव भाई, ये आदर्श हमने नेताजी से सीखा है, आदरणीय शिवपाल सिंह यादव साहब से सीखा है और अखिलेश यादव साहब से भी सीखा है।
कहाँ पिलाते हैं? पिलाते तो वो बोलते ही नहीं आपको ऐसी बात।
अब इनको बादाम वाला दूध चाहिए तो वो हम लोग नहीं पिला सकते हैं, बादाम वाला दूध हम लोग नहीं पिला सकते हैं।
अच्छा अच्छा, बारह बाजू नहीं पिला पाएंगे आप। अरे ऐसा मत बोलिए, समाजवादी पार्टी कमजोर थोड़ी ना है भाई, कमजोर है क्या सपा पार्टी?
वो अरे अब भाई हम लोग चाय पिला सकते हैं, पानी पिला सकते हैं, आप संघर्ष करिए हमारे साथ, सड़कों पे उतरिए, आप चलिए, मगर अब बादाम वाला दूध हम कहाँ पिला देंगे, हम एमएलसी कहाँ बना देंगे, हम एमएलसी कहाँ से बना देंगे भाई?
तो 12 दूध नहीं पिला पाएंगे तो बीजेपी 12 दूध पिलाती क्या इनको? अच्छा अच्छा,
तो अभी ये हमारे चलिए विरोधी हैं, हम मानते हैं इस समय हमारे विरोधी हैं,
हेलो
मैंने कहा फोन कट गया, दोबारा जोड़िए भाई।
साथी किसके हैं,
जी, अच्छा,
ये साथी किसके हैं? अभी बता रहे थे कि बीजेपी भारतीय जनता पार्टी से लगाव हो रहा था, विवेक भाई ने तो साफ बता दिया कि ना कभी इधर रहते हैं कभी उधर रहते हैं।
हम्म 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 जी
स्टेबिलिटी जो होती है राजनीति में, अपनी नीतियों पे आप खड़े रहिए।
जी।
पलटू वो कहते नहीं थाली का बैंगन कभी इधर कभी उधर, वो ना, मैं कहावत कह रहा हूँ कि थाली का बैंगन जैसे होता है कभी इधर कभी उधर, वो नहीं होना चाहिए राजनीति में।
अरे बैगन मत बोलिए भाई, बड़े नेता है जी। अच्छा, अभी सुन नहीं पा रहे आपकी बात को, शायद उनका संपर्क टूट गया है, दोबारा बोल लीजिएगा, आपको जवाब भी देंगे दयाराम भार्गव।
आप स्टेबिलिटी रखिए, आप
बोलिए कला भाई बोलिए जी।
अपनी नीतियों पे रहिए। और ये बात करते हैं समाजवादी पार्टी को, तो क्या समाजवादी पार्टी से लड़ने आए कि भारतीय जनता पार्टी से लड़ रहे हैं?
हम्म
ये जो भारतीय जनता पार्टी कार्य कर रही है उत्तर प्रदेश के अंदर, मैं तो समझता हूँ इनके राष्ट्रीय अध्यक्ष या इनके नेता अरुण जी से उससे बड़े नेता इनके विधायक है, जिन्होंने भारतीय जनता पार्टी की जो भ्रष्टाचार अभी हुई है, रोड उखड़ गई है, उसका उन्होंने खुलासा किया।
जी जी, अच्छा अच्छा जी,
मैं तो उनको सबसे बड़ा नेता मानता हूँ इनकी पार्टी का, कि कम से कम उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ तो बोला है।
क्या बात है जी।
और चाय पीजिए, आपका स्वागत है, मगर हम बादाम वाला दूध नहीं पिला पाएंगे आपको।
अरे आप 12 बार दूध कहाँ पिला रहे हैं भाई?
और दूसरी बात सुन लीजिए, अभी ये क्या है, नहीं मैं एक कहावत बोल रहा था कि स्टेबिलिटी होनी चाहिए, मैंने किसी का नाम लेके कुछ नहीं बोला।
बीजेपी पिला रही क्या 12 वाला दूध? आप थाले का बैगन बोल रहे थे कि तरीका क्या है भाई, बड़े नेता है भाई। हम्म
राजभर साहब बड़े नेता हैं, सीनियर नेता हैं, ठीक है। अभी विवेक भाई कह रहे थे उनसे सीखना चाहिए, उनसे सब चीज़ सीखना चाहिए, बस एक चीज़ छोड़ के कि स्टेबिलिटी भी कोई चीज़ होती है।
हम्म हाँ, अच्छा, स्थिर रहे।
स्टेबिलिटी उनसे ना सीखें, स्थिर रहें एक जगह, वो छोड़ के सीखे, जमीनी नेता हैं, लोगों का काम करते हुए आए हैं, वो अच्छी बात है। अपने समाज अपने लोगों के लिए कार्य करें, हम सब सम्मान करते हैं।
अच्छा।
अभी बात भार्गव भाई भी कह रहे थे, पहले मैं उनकी बात का जवाब दे दूं।
हाँ।
उन्होंने कहा अखिलेश जी तेलंगाना जाते हैं, अखिलेश जी बंगाल जाते हैं।
हाँ।
अरे अखिलेश, हम लोग कहीं भी जाएं भैया, भारतीय जनता पार्टी के मंत्री नेता से मिलने तो चुपके से घर नहीं जाते हैं ना, हम कहीं भी जाएं।
लीजिए जी, मतलब विवेक भाई दिक्कत हो गई भी।
और विवेक भाई ने भी कहा, मैं इनके भी जवाब दूंगा कि अखिलेश जी भी वहां जाते गठबंधन, तो माननीय मुख्यमंत्री जी भी तो गुजरात गए थे, माननीय मुख्यमंत्री जी तो महाराष्ट्र गए थे, माननीय मुख्यमंत्री जी भी तो हर जगह गए थे।
मेरी कॉलिंग नंबर कट गया है, इसे कॉल करिए आप मुझे।
तो ये देश हमारा है, हम कहीं भी जा सकते हैं। उत्तर प्रदेश की क्या रणनीति है आने वाले वक्त में हम आपको बता देंगे। नगर निकाय चुनाव समाजवादी पार्टी किस तरह से लड़ने जा रही है हम वो आपको बता देंगे।
अच्छा अच्छा।
आप मुद्दों पर चुनाव लड़िए। भारतीय, ये देखिए,
दो उंगली उठ गई हैं, दोनों उंगली एक साथ उठी हैं, गठबंधन मजबूत है।
वो उठेंगी, वो उठेंगी, वो पूरी तरीके से उठेंगी, क्योंकि जब दोनों लोग एक साथ हो तो उंगली तो एक साथ ही उठेंगी ना।
अच्छा अच्छा, लीजिए, स्पष्ट हो गया है।
तो ये स्पष्ट पूरी तरीके से विवेक भाई लेना नहीं चाह रहे हैं, दयाराम भाई चाह रहे हैं आ जाए, तो जाएंगे कहाँ?
विवेक श्रीवास्तव और दयाराम भाई स्पष्ट हो गया है जी। हम्म।
अगर यही स्थिरता होती इनकी एक जगह तो मैं समझता हूँ बहुत सम्मान होता। तो आप चुनाव लड़िए, जनता के मुद्दों पे चुनाव लड़िए, बहकाने काम ना करिए।
अच्छा, ठीक, बहकाइए मत, और सलाह बहुत देते हैं आपको है।
आजकल राजभर साहब जो बहकाने काम कर रहे हैं, सलाह मत दीजिए।
ठीक है।
ट्विटर के नेता कहते हैं, एसी वाले नेता कहते हैं।
अच्छा
है, ये कट गया था।
जी।
अरे फिर मैं तो कहने पे आ जाऊंगा तो फिर पैसे वाला नेता भी कह दूंगा।
अच्छा
और ट्विटर का नेता तो आपका ही नेता सबसे ज्यादा हो रहा है, केवल आजकल ट्वीट के अलावा कुछ करता भी नहीं है।
अच्छा।
सिर्फ समाजवादी पार्टी और अखिलेश यादव साहब, भारतीय जनता पार्टी से लड़िए, हैसियत हिम्मत हो आपकी।
हम्म
जनता ने जब आपको वोट दिया था तो भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ रहने का वोट दिया था, उससे लड़ने का वोट दिया था, उसके साथ होते मुझे लगता है एक सीट आप ना जीत पाते।
हम्म हम्म। नहीं, दो सीटें तो उसमें आपकी हैं, पहले बता चुके कई बार।
मैं बता रहा हूँ वही चीजें, जो भी वोट मिले, जो भी सीटें देखिए मिली, मैं तो कहा फिर वो बात रिपीट कर रहा हूँ कि मैं राजभर साहब से भी बड़ा नेता उन विधायक को मानता हूँ जिन्होंने भ्रष्टाचार के खिलाफ पोल खोला।
दो सीटें तो आप उनको दलस्ती दिलवाए हैं। हम्म। हाँ। अच्छा अच्छा, ठीक है ठीक है।
उसके बारे में क्या कहेंगे दयाराम साहब?
वेद प्रकाश भाई, भाई आप तो सपा के सहयोगी दल हैं और जितना दर्द मेरे ख्याल सपा को होगा उतना आपको भी होगा।
जी
चुनाव पास में आ गए हैं, सलाह का दौर जारी है, सरगर्मी का दौर जारी है, और सबसे महत्वपूर्ण बात कि इस बार रणनीति क्या रखेंगे, और जिस तरह से यहाँ पर भाजपा और सुभाषपा की मुलाकातें चल रही हैं। खैर आपका तो गठबंधन पक्का है और आप लोग कई बार कई मौकों पे बोले भी हैं कि गठबंधन पक्का है, दोस्ती पक्की है। कैसे देखते हैं व्यवस्थाओं को, कैसे देखेंगे इस चुनाव को?
देखिए गौरव जी, नगर निकाय चुनाव आ गया है और आप तो इस बात को आपके चैनल पे कई बार मैंने कहा भी कि हम गठबंधन में हैं और हमारा मजबूत गठबंधन है, हम गठबंधन के साथ चुनाव लड़ेंगे।
जी। हम्म। जी जी। हाँ। जी जी
जनता ने जो हमें जनादेश दिया है कि आप विपक्ष में बैठ करके सरकार को आगाह करने का काम करिए और मुद्दों को आप उठाइए, सरकार का ध्यान उस ओर केंद्रित करिए, उसके लिए हमारे नेता माननीय चौधरी जयंत सिंह जी लगातार
जी जी। हम्म। जी जी। हम्म।
सदन से लगा करके सड़क तक कर रहे हैं।
अच्छा।
रही बात मिलने जुलने का दौर, चूंकि ये राजनीतिक परिदृश्य है, चुनाव तो आते हैं जाते हैं, मिलने के लिए तो कोई भी व्यक्ति स्वतंत्र है, किसी से भी मिल सकता है।
हम्म हम्म
और सरकार में जो हमारे माननीय मंत्रीगण हैं या मुख्यमंत्री जी हैं या राज्यपाल महोदया हैं, उन लोगों से हम लोग भी समय समय पर मिलते रहते हैं, अपने मुद्दे उनके सामने रखते हैं।
हम्म हम्म
कभी उन मुद्दों का निराकरण होता है, कभी हम पुनः उन मुद्दों के ऊपर बात करते हैं। तो इसके ऊपर कोई बहुत विश्लेषण हम नहीं करना चाहते हैं कि राजभर साहब अगर माननीय मंत्री जी से मिलने गए तो इसको लेकर के कोई बहुत बड़ा इशू है।
जी। अच्छा।
अब रही बात राजनीति की, तो जिस तरीके से उनकी नजदीकियां हैं बढ़ रही हैं, उस तरीके से राजनीति में संशय लोग यही लगाते हैं कि शायद वो उस पक्ष में रहना चाहते हैं या जाना चाहते हैं या मिलना चाहते हैं।
हम्म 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 अच्छा।
ये अपनी उनकी स्वतंत्रता है, ये उनके अपने राजनीतिक विवेक और संगठन की व्यवस्था के आधार पर निर्भर करेगा कि वो स्वतंत्र रूप से रहते हैं या किसी के साथ गठबंधन में जाते हैं या भारतीय जनता पार्टी के साथ जाते हैं।
जी जी हम्म जी हम्म हम्म नहीं, कहा चुनाव अकेले लड़ेंगे। जी।
जी
बोला चुनाव अकेले लड़ेंगे, चुनाव की तो घोषणा उन्होंने कर दी है।
देखिए, चुनाव अगर वो अकेले लड़ेंगे तो अच्छी बात है।
जी। हम्म
चुनाव अकेले लड़ने में इस बात का आभास हो जाता है कि हमारी मजबूती कितनी है, हम कहां तक हैं, जनता में हमारी पैठ कितनी है।
जी। हम्म अच्छा। अच्छा। हम्म
तो अगर हम अकेले चुनाव लड़ते हैं तो हमारा स्वमूल्यांकन तो हो ही जाता है।
हम्म जी।
तो अगर इसके लिए वो अकेले चुनाव लड़ना चाहते हैं तो ये उनकी अपनी स्वतंत्रता है।
हम्म अरे वो तो कई मौकों पे बोले हैं कि समाजवादी पार्टी को अगर जीत मिली पूर्वांचल में, उसके लिए सुभाषपा बहुत बड़ी जिम्मेदार है, सुभाषपा के कारण उनको सीटें मिली हैं, नहीं तो वहां पर हार जाती समाजवादी पार्टी। कई बार दयाराम भार्गव बोले हैं और कई बार इनके नेता बोले हैं। जी
देखिए ऐसा है
बोलने में ही आगे हैं।
जी।
कि कोई किसी को वोट दिला देगा, कोई किसी को जिता देगा।
अच्छा। अच्छा।
कोई भी दल गठबंधन जब करता है तो वोट ट्रांसफर करने की चेतना हम वोटर में जागृत तो करते हैं, लेकिन इस बात की ठेकेदारी नहीं होती है कि जो चुनाव जीत गया है उसको हम ही ने जिता दिया, ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म अच्छा। हम्म अच्छा, तो ये अच्छा ठीक, खतौली में मदन भाई जीते, कौन को कौन जिताया, सपा जिताई है या रालोद? जवाब दे दीजिए।
देखिए ऐसा है कि हम गठबंधन के प्रत्याशी के रूप में वहां चुनाव लड़ रहे थे।
नहीं, अभी आपने बताया ना कौन जिताया, वो जीत किसकी थी, रालोद की जीत थी या सपा की जीत थी?
हाँ, हम गठबंधन के प्रत्याशी थे।
हाँ
वहां पर रालोद का वोट था और समाजवादी का पार्टी का वोट था और उसके साथ आजाद समाज पार्टी का भी वोट था।
हाँ, जीत किसकी थी, जीत किसकी थी जीत?
हम जीत तो गठबंधन की हुई।
हाँ अच्छा, तो फिर आप इनके मामले में क्यों नहीं बोल रहे हैं?
आप ये कैसे कह सकते हैं? नहीं, हम ये बात क्यों बोले, जीत गठबंधन की हुई है तो जिस समय राजभर साहब समाजवादी पार्टी के गठबंधन में थे तो उस समय वो ये नहीं कह सकते हैं कि मैंने जिता दिया।
हाँ। अच्छा।
बात गठबंधन की होगी, ये व्यक्तिगत बात कहां से आ जाती है?
अच्छा। अच्छा, अरे वही बोलता, मैं थोड़ा बोलता हूँ।
अगर मैं ये कहूं कि अगर हम मदन भैया को राष्ट्रीय लोकदल ने व्यक्तिगत रूप से चुनाव जिता लिया तो ये तो फिर
हम्म हम्म गलत हो गया।
है ना।
ये तो फिर गलत हो जाएगा।
अच्छा।
ये फिर हम गठबंधन धर्म का निर्वहन नहीं कर रहे हैं।
अच्छा, ये ठीक है
गठबंधन धर्म का निर्वहन ये है कि वो एक गठबंधन के प्रत्याशी के रूप में चुनाव लड़े, जिनको दोनों दलों का और हमारे जो तीसरे साथी थे उनका सबका मिलकर के वोट मिला और वो चुनाव जीते।
जी जी, यानी ये सुभाष वाले गलत बोलते हैं बीर भाई, यानी सुभाष वाले ज्यादा बोलते हैं, गलत बोलते हैं।
देखिए ऐसा है कि अब किसको कितना बोलना है, दयाराम भाई क्या बोलेंगे, क्या कहेंगे, किसको सलाह देंगे, क्या मशविरा देंगे।
हाँ हाँ, उंगली उठ गई उनकी, उंगली उठ गई उनकी
उंगली तो भाई उठेगी ही उठेगी, जब हम बात कहेंगे तो उनका जवाब तो आएगा ही आएगा, लेकिन वो अपनी बात कहने के लिए स्वतंत्र है और हम अपनी बात कहने के लिए स्वतंत्र।
जी। अच्छा, गुस्से में भी है वो जी। चलिए ठीक है, चलो पूछ लेता हूँ। तरुणमा श्रीवास्तव, आम आदमी पार्टी मैं पोस्टर वार शुरू कर दी दिल्ली में आप लोगों ने, और पहले तो हालांकि स्वीकार नहीं किया, उसका स्वीकार भी कर रहे हैं।
जी।
और जो दिल्ली है उसको फिर अगर हम देखेंगे तो राजनीतिक केंद्र में वहां पर आम आदमी पार्टी के सामने बीजेपी एक अलग तरह की व्यवस्थाओं का नजर आ रही है। मेरा मानना है वो दिल्ली जो केंद्र है, वो दिल्ली जहां पर देश की राजनीति तय होती है, वो दिल्ली में इस समय अगर हम देखा जाए तो विपक्ष के रूप में आम आदमी पार्टी लगातार सक्रियता बनाए रखी है। पर चूंकि यहाँ निकाय चुनाव उत्तर प्रदेश का है, विधानसभा चुनाव 2022 में भी आपको कुछ नहीं मिला था, मुफ्त की राजनीति करने जरूर आए थे पर लाभ कुछ नहीं मिला था। इस बार कैसे देखेंगे और इस बार आपकी भूमिका क्या रहने वाली है उत्तर प्रदेश निकाय चुनाव में?
ये निकाल।
जी तरुणमा श्रीवास्तव
जी जी गौरव जी, मैं आपको आपकी सारी बातों का एक एक करके जवाब देती हूँ।
जी बोल दीजिए। जी
दिल्ली में हमारी सरकार है और आपने अभी कहा कि आप पोस्टरबाजी कर रहे हैं, तो देखिए जनता तक बात पहुंचाने के लिए हम लोग चैनल्स पे भी जा रहे हैं, हम पीसी भी कर रहे हैं, हम विधानसभा में भी हमारे माननीय केजरीवाल जी जो भ्रष्टाचार, जो मोदी का भ्रष्टाचार है, जो मोदी की तानाशाही है, जो उनका काम करने का गलत तरीका है इस देश को चलाने का, उस पर भी पूरी बात हो रही है।
जी जी, अच्छा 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 अच्छा
अडानी को लेकर बात हो रही है। तो इन सब पर बात होने के बाद हम जनता तक खुली बात पहुंचाने के लिए पोस्टर लगा रहे हैं। हम तो खुद कह रहे हैं कि हम पोस्टर लगा रहे हैं, मोदी हटाओ देश बचाओ, मोदी हटाओ देश बचाओ, ये नारा है आम आदमी पार्टी का अब हो गया है।
जी, अच्छा, आपके भी तो लग गए थे केजरीवाल हटाओ देश बचाओ।
और हमने पूरे देश में, पूरे देश के हर राज्य में, वहां की राजधानी में हमने पोस्टर लगाया है, हम खुलकर लगा रहे हैं।
जी, आप देश के हर राज्य में हैं कहाँ
आप FIR दर्ज करिए ना, पूरे देश के हमारे जो कार्यकर्ता है उन पर FIR दर्ज करिए।
तरुणमा जी? आप देश के हर राज्य में मौजूद हैं क्या?
देखिए मैं आपको बताती हूँ, उत्तर प्रदेश, देखिए उत्तर प्रदेश ऐसा राज्य है, यहाँ पर आप एक FIR दर्ज कराने चले जाइए स्टेशन, पुलिस स्टेशन, तो आपका एक FIR दर्ज नहीं होता।
जी जी, अच्छा अच्छा अच्छा
SHO आपको बेवकूफ बनाता रहता है, कल आइएगा परसों आइएगा।
अच्छा
यहाँ जिसके साथ अपराध होता है वो प्रताड़ित होकर घर बैठ जाता है।
जी, अच्छा
और यहाँ पर और दिल्ली में देखिए कि 138 FIR हमारे कार्यकर्ताओं पे हो गए। क्या तानाशाही चल रही है?
अच्छा
ये लोकतंत्र है?
अच्छा,
ये तो लोकतंत्र की हत्या है।
अब आप आ जाइए, अब ये और हम खुली चुनौती देते हैं नरेंद्र मोदी जी को, भाजपा को, हम ऐसे ही डटकर खड़े रहेंगे और ऐसे ही उनका विरोध करते रहेंगे। अडानी का खुलासा जब तक नहीं होगा, जेपीसी की मांग हमने जो उठाई है, देखिए अडानी का जो भ्रष्टाचार है उसका खुलासा, जैसे मलेशिया में 6 कंपनियां खोल ली, जिसपे एक ही जगह पर 6 कंपनियां खोल ली, और इन्होंने जो तिकड़मबाजी कर रखा है, पैसे के इधर उधर लेन देन कर रखा है, इधर का जो माल है उधर करने का काम जो अडानी ने किया है, और अडानी को जो देश की संपत्ति बेचने का काम जो मोदी जी कर रहे हैं धीरे धीरे, और इस देश की संपत्ति सिर्फ अडानी को ही मिल रही है, एयरपोर्ट हो, सेल हो या पोर्ट हो या कोयला हो, तो ये सब जो देश के साथ गद्दारी जो देश के साथ हो रही है, ये तो जनता, ये
क्या खुलासा करना वो बता दीजिए। गद्दारी कर रहे हैं। अच्छा, प्रधानमंत्री गद्दारी कर रहे हैं देश के साथ। अच्छा
जनता बिल्कुल गद्दारी कर रही, ये जनता बिल्कुल भी जो है नहीं कर पाएगी।
ठीक, अब विवेक श्रीवास्तव बताएं गद्दारी है कि राष्ट्रभक्ति है?
और अब देखिए, आप उत्तर प्रदेश में निकाय चुनाव की बात कर रहे हैं, निकाय चुनाव का आज जो है आरक्षण जो है वो आ गया है।
ठीक है, हाँ जारी हो गया जी।
अब देखिए ये जो उत्तर प्रदेश है, यहाँ का इतिहास रहा है कि यहाँ लोग गठबंधन से पहले सरकार गठबंधन बनाते हैं, उसका सरकार में आते हैं, और उसके बाद जब वो बड़ी पार्टी हो जाती है या उनपे ताकत ज्यादा हो जाती है, तब वो अकेले कहीं सिंगल सिंगल लड़ते हैं।
अच्छा अच्छा जी,
ये इतिहास है और ये आप भी जानते हैं और हम सब जानते हैं।
तो आप गठबंधन में जाएंगी क्या?
उत्तर प्रदेश बहुत बड़ा राज्य है और अब नगर निकाय चुनाव देखिए, ओबीसी आरक्षण के वजह से जो उत्तर प्रदेश का चुनाव, नगर निगम का चुनाव जो लेट किया गया, तो ये बड़ा हास्यास्पद रहा कि सरकार ये कह रही है कि हम ओबीसी के आरक्षण के साथ हैं।
मैं इसका क्या अर्थ समझूं, आप गठबंधन में जाएंगी? हाँ, अरे वो हो गया, वो लेट हुआ, वो हो गया है, वो सबको पता है।
हाँ, और मैं जी नहीं, मैं ये कहना चाह रही हूँ कि पहले भी तो सरकार ने ही आरक्षण निकाला था और दोबारा भी जो है अभी भी सरकार ने निकाला है।
मेरा कहना है गठबंधन के साथ जाएंगी क्या? अच्छा अच्छा,
तो ये क्या या जनता को बेवकूफ बनाने का काम कर रहे हैं? आप विपक्षियों को कह रहे हैं कि तुम विरोधी हो, तुम हो पिछड़े वर्ग के विरोधी, बताओ पिछड़ा वर्ग जो समाज है उन्हीं को विरोधी बना रहे हैं।
तरुणमा जी कहना क्या चाहती हैं, गठबंधन के साथ जाएंगी अकेले चुनाव लड़ेंगी?
ये कैसा, ये सब जो है प्रोपेगेंडा अब उत्तर प्रदेश में नहीं चलने वाला।
अच्छा ठीक है, तरुणमा जी मेरा सवाल ले लीजिए।
और नगर निकाय चुनाव जो है आम आदमी पार्टी, जी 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 जी
हाँ बोले बोले, अपनी बात पूरी कर लीजिए, बोलिए।
जी, मैं अपनी बात पूरी कर लेती हूँ। देखिए, आम आदमी पार्टी नगर निकाय चुनाव जो है बड़े जोरों शोरों से लड़ रही है। हम लोगों ने प्रभारी जो है जिले के भी नियुक्त कर दिए हैं, हमने विधानसभाओं के प्रभारी नियुक्त कर दिए, हमारे पास हर जगह जो है कैंडिडेट हैं और हम काफी महीनों से हम इसकी तैयारी कर रहे हैं।
पता है, नोट कर दिए। हाँ
अब जो आरक्षण आया है उस पे थोड़ी सी जो हेर बदल हुई है उस पर हमारे पास भी कैंडिडेट है, हम उसके हिसाब से चुनाव लड़ेंगे और हमें जो भी इलेक्शन कमीशन का जो रणनीति होगी, जो भी होगा, हम उस पर ईमानदारी से चुनाव लड़ेंगे।
ठीक है। अच्छा, गठबंधन में जाएंगी अकेले लड़ेंगी? तरुणमा जी गठबंधन में जाएंगी अकेले लड़ेंगी?
नहीं, हम लोग हम लोग अकेले लड़ेंगे और हमारे पास जो है प्राप्त कार्यकर्ता है, हाँ प्राप्त अपने पास टीम है जी।
अच्छा, अकेले लड़ेंगे, बड़ी पार्टी है। ठीक है, ठीक है, ठीक है। विवेक श्रीवास्तव कुछ बोल रहे थे आप वीर भाई की बात पे और इखलाक भाई की बात पे, तरुण भाई की बात पे? जी।
देखिए, मैं इखलाक भाई की बात पे ये कहना चाह रहा था। देखिए, मिलने मिला,
और यहाँ पर बोल रहे हैं प्रधानमंत्री गद्दार हैं, तरुण जी बोली हैं।
देखिए उनका विवेक है, मैं उनकी बात का भी जवाब दे दूंगा।
हाँ
मैं इखलाक भाई की बात का जवाब देना चाह रहा था।
बोल दीजिए।
उन्होंने कहा कि मिलने मिलाने की बात पे बात हो रही थी।
हाँ हाँ।
नहीं, मिलने तो राम गोपाल जी भी आए थे मुख्यमंत्री जी से, तो इस लेवल पर मुलाकातें होती रहती है।
अच्छा अच्छा
अब उसमें लाख कोई कुछ कहे कि ये काम था वो काम था वो हो गया, मैं उसकी चर्चा नहीं करना चाहता।
जी।
तो अपने क्षेत्र की समस्याएं अपने विषय लेके तो लोग लोगों से मुलाकात करते रहते हैं।
अच्छा अच्छा
ऐसे में ओम प्रकाश राजभर जी की मुलाकात का कोई अलग अर्थ नहीं निकाला जाना चाहिए।
अच्छा, ठीक है
दूसरी बात जो थी, तरुणिमा जी ने जिन भाषा का प्रयोग किया देश के प्रधानमंत्री के लिए, 138 FIR हुई इसलिए हुई, प्रिंटिंग एक्ट के तहत हुई।
जी। जी
आपने पोस्टर छापा, आपके कार्यालय से पोस्टर निकल रहे हैं, आपने न प्रेस का नाम दिया न छपवाने वाले का नाम दिया, और आप इस तरह का शोशेबाजी करके देश को अस्थिर करने की कोशिश कर रहे हैं।
जी जी। अच्छा।
देश मजबूत हाथों में है।
हम्म
देश के प्रधानमंत्री की अपनी लोकप्रियता देश ही नहीं दुनिया में इस समय चरम पे है, और आप लिख रहे हैं कि मोदी हटाओ देश बचाओ।
हम्म हम्म।
आपकी हैसियत है, आप अपना नाम अपना प्रिंटिंग प्रेस छाप के आइए।
स्वीकार तो लिया उन्होंने बाद में।
अब स्वीकारा ना, जिस समय FIR हुई तब ये चीज़ें नहीं थी।
हाँ। अच्छा
जो FIR हुई प्रिंटिंग एक्ट के तहत हुई है, इसलिए इस नाते नहीं हुई कि आप मोदी को गाली तो राहुल गांधी से लेकर के सब लोग दे रहे हैं।
अच्छा अच्छा।
कोई कोर्ट में माफी मांग रहा है, कोई सजा पा जा रहा है, सब लोग तो गाली दे ही रहे हैं।
माफी कहाँ मांगी राहुल गांधी? माफी नहीं मांगे।
उसके पहले सुप्रीम कोर्ट में मांग चुके हैं।
हाँ
राहुल गांधी तो झूठ बोलते सुप्रीम कोर्ट।
तभी तो ये सदन नहीं चलने दे रहे, राहुल गांधी माफी मांगो के चक्कर में सदन नहीं चलने दे रहे कि अडानी पर जेपीसी की जांच ना बैठ जाए।
जिस विषय पे मांगने की बात हो रही तरुणिमा जी, उन्होंने जो विदेश में जाके भारतीय लोकतंत्र का अपमान किया है उस विषय पे बात हो रही है।
हाँ, जो बात हो रही है।
अरे आप तो बस ये कहेंगे कि सिर्फ मोदी देश की
मोदी को गाली देने, मोदी को गाली तो आप भी दे रही हैं।
हाँ।
देश के प्रधानमंत्री को आप गद्दार बताने की हिम्मत कर रही हैं नेशनल चैनल पे, और आप कहते हैं कि देश में लोकतंत्र खतरे में है।
का सम्मान बचाने के लिए बैठे। मोदी आपके इस देश के प्रधानमंत्री बंगाल के चुनाव में जाते हैं तो एक माननीय मुख्यमंत्री को ओ दीदी कह के सम्मानित करते हैं, ओ दीदी ओ दीदी करके सम्मानित करते हैं।
अगर लोकतंत्र ना होता तो इनकी हैसियत नहीं थी कि ये बात कह पाती। तिरंगा झंडा लेकर के आप मसाज पार्लर तक पहुंच गई हैं, तिहाड़ में मसाज करवा रहे हैं आपके नेता, शराब घोटाले में आप जेल में हो, सुप्रीम कोर्ट तक आपकी अर्जी खारिज हो चुकी है,
वो 50 करोड़ की गर्लफ्रेंड बोलते हैं, उनकी भाषा अगर मैं प्रधानमंत्री मोदी जी की भाषा बता दूं तो 50 करोड़ की
हम्म
22-22 एप्लीकेशन सत्येंद्र जैन की रिजेक्ट है, न्यायालय
गर्लफ्रेंड बोलते हैं, कांग्रेस की विधवा बोलते हैं,
हम्म
आपको संज्ञान नहीं ले रहा है।
केजरीवाल जी को आतंकवादी बोलते हैं।
उसके बाद आप ईमानदार होने का शोषा करते हो।
ये
आप कट्टर भ्रष्ट, कट्टर
अच्छा।
शब्द जो है ये शोभा देती है प्रधानमंत्री जी के मुंह से,
बेईमान, कट्टर चोर लोग, एक आप एक
अरे चोर मत बोलिए भाई,
ये शोभा देती है।
कट्टर चोर है,
आप बताइए,
कट्टर चोर है।
ये कट्टर चोर होकर के देश के प्रधानमंत्री को
ऐसे प्रधानमंत्री इस देश में
अरे क्या आम
गाली देने का काम कर रहे हैं।
चाहिए?
आदमी पार्टी कट्टर चोर है क्या?
ऐसा अनपढ़ प्रधानमंत्री इस देश में चाहिए जो देश को एक अडानी के हाथ बेचे जा है।
अगर देश में लोकतंत्र ना होता तो तरुणिमा जी नेशनल चैनल में बैठ के भाषा बोल पाती? अब तो इतने भर में तो जेल चली जाती।
ऐसा अनपढ़
अच्छा।
इस देश ने इमरजेंसी काल देखा है।
प्रधानमंत्री हमें नहीं चाहिए, हम इसे हटा के ही रहेंगे।
मिश्रा जी बैठे हुए, वेद प्रकाश मिश्रा जी, आपातकाल में अगर कोई नारा लगा देता था कि गली गली में शोर है, इंदिरा गांधी चोर है, तो उसको तुरंत पुलिस पकड़ के अंदर कर देती थी।
हम्म हम्म। अच्छा। अच्छा।
यहाँ थानों में उल्टे लटका के उनको बेच चलते थे उनके ऊपर।
जी
तो आप उसी के पद चिन्हों पे चल
वेद प्रकाश जी ने इमरजेंसी देखी है।
जी
ये
रहे हैं,
जी
जो पीढ़ी और बैठी है हमारे सामने, इसमें शायद दयाराम भार्गव जी को कुछ
आप उसी के पद चिन्हों पे चल रहे हैं।
जी
कांग्रेस के पद, वैसे भी
जानकारी हो,
जी।
भाजपा जो है आधी तो कांग्रेस पार्टी से भरी पड़ी है,
बाकी कोई नहीं है जो इमरजेंसी कालखंड से गुजरा होगा।
अच्छा
कांग्रेस के लोगों से भरी पड़ी है।
तो ये इन्हें अभी अंदाजा नहीं कि इमरजेंसी क्या होती है, आपातकाल क्या होता है,
इसमें भाजपा के लोग ही कहाँ हैं यहाँ पर?
अच्छा।
लोकतंत्र खतरे में क्या होता है।
20% 30% भाजपा के लोग हैं, सब तो कांग्रेसी है, कोई
सुन लीजिए, आप बोल रहे थे, मैंने आपको टोका नहीं, सुनने की
तरुण
भाजपा
आदत
सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन
कोई सपाई
डालिए तरुणवा जी।
लीजिए, सुन लीजिए।
है, कोई बसपाई है।
तरुणवा जी सुनने की आदत डालिए।
जी
तिरंगा झंडा लेके आपकी पार्टी निकली थी, मसाज पार्लर तक पहुंच गई है।
जी
आपको सुन सुनकर देश बर्बाद हो चुका है, अब नहीं
नाबालिग से रेप के आरोपी से आपका मंत्री जेल में बैठ के मसाज
जी
सुना जा रहा है।
करा रहा था।
जी।
अब तो लोग मोदी को भी नहीं सुनते, टीवी चैनल
9 महीने में उसकी 22 एप्लीकेशन रिजेक्ट हो चुकी है।
अच्छा।
बंद कर लेते हैं
गौरव भाई,
उसके बाद आप ईडी और सीबीआई का रोना रोते हो।
जब मोदी जी भाषण देने आते हैं, मन की बात कहने आते हैं।
हम्म
आपका मनीष सिसोदिया जेल गया है, सुप्रीम कोर्ट तक की उसकी एप्लीकेशन रिजेक्ट हो गई।
हम्म हम्म
शराब घोटाले का पैसा गोवा से लेके केसीआर की बेटी तक गया है।
हम्म।
तो घोटाला बताइए ना
शराब दिल्ली में बिक रही है,
बात
क्या हुआ, क्या
माल केसीआर तक जा
अच्छा, क्या क्या
था?
रहा है।
विवेक भाई, बात उत्तर प्रदेश की करें, बात उत्तर
करेगा?
इन्होंने
आपका अगर
प्रदेश की करें।
जिस विषय को छेड़ा है
आपके विधायक और सांसदों
और अभी बात आप
इखलाक जी,
पर अगर सीबीआई की जांच बैठ जाए तो 90% तो सब
कह रहे थे, मैं सुन रहा था कि प्रधानमंत्री जी को किसी ने अपशब्द कहा, तो
हाँ
जेल में होंगे, सारे विधायक सांसद।
सबसे ज्यादा अपशब्द कहने वाले हमारे देश के प्रधानमंत्री को भारतीय जनता पार्टी के लोग, चाहे नेहरू जी को आज
आपकी भाजपा पार्टी तो खत्म हो जाएगी,
देखिए
कितने प्रवक्ता, सुन लीजिए गौरव
क्योंकि जितने ही कांग्रेस की
बात नहीं
भाई,
भ्रष्टाचारी थे वो आपने अपनी
आप रुक जाइए।
हमेशा कहा,
पार्टी में ले लिए,
हाँ
बहुत ज्यादा कहा,
विषय जो है,
शामिल कर लिए।
नेहरू जी को कहा, इंदिरा जी को
हाँ।
विषय जो इन्होंने
कहा, राजीव
जिसको कहा चोर है
तरुणवा जी ने उठाया,
जी को कहा,
वो
विषय उस पर बात
और
उस पर सीबीआई
हो रही है।
संविधान की बात भारतीय जनता पार्टी कर रही है
भेजी और उसको उसके बाद डराकर अपनी
हेलो
और आप इमरजेंसी की बात कर रहे हैं।
पार्टी में शामिल कर लिया।
तो उस समय तो डिक्लेयर इमरजेंसी था, मगर इस समय
हेलो,
येदियुरप्पा को शामिल कर लिया
अनडिक्लेयर्ड इमरजेंसी उत्तर प्रदेश और
ये
आपने, जो सबसे बड़ा
देश में चल रहा है।
अगर इमरजेंसी, देखिए
भ्रष्टाचारी था।
अनडिक्लेयर्ड इमरजेंसी चल रहा है। जो भारतीय जनता
इखलाक जी, आप बोलने के लिए बोलते रहिए, अगर इमरजेंसी होती तो
आप उसका जवाब दे दीजिए, भ्रष्टाचारियों को अपने
पार्टी के हक में आता है,
आप ये बोल ना पाते।
पार्टी में शामिल
अच्छा,
जो भारतीय जो
करके आप ईमानदार
देश के
बोल रहा है उसको तो जेल में कर
पार्टी
तन्मय जी अभी बात लेता हूँ आपकी,
दे रहे हैं,
कैसे बन सकते हैं, ये
तन्मय जी बात लेता हूँ।
किसको जेल भेज दिया,
बताइए।
जो बोल रहा है उसको तो जेल में कर दे रहे हैं,
किसको जेल गया बताइए, कौन जेल
देखिए
हाँ,
गया है,
जो मीडिया सच दिखा रही है उसके ऊपर
एक बात ये
कौन जेल गया,
मुकदमा कर
समझ लीजिए,
बारी
कौन जेल गया
दे रहे हैं,
बारी बोलिए, बारी बारी बोलिए।
बताइए।
जो आदमी सच दिखा रहा है बोलने काम कर रहा है उसके ऊपर मुकदमा कर दे रहे हैं।
मैंने कौन जेल गया, आप नाम बताइए, कौन जेल गया है,
मैं कहता रहा हूं आपके अंदर कि ये अनडिक्लेयर्ड इमरजेंसी जो भारतीय जनता पार्टी चलाने का
कौन जेल गया बताइए ना, कौन जेल गया,
अच्छा, घोषित इमरजेंसी है।
काम कर रही है, ये अघोषित इमरजेंसी है, चल रही है देश के अंदर।
कौन जेल गया बताइए आप, कौन जेल
अच्छा,
अगर भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ आप साथ में हैं, आप व्हाइट कॉलर हो नहीं है तो आप ब्लैक कॉलर है।
गया, नाम बताइए, कौन जेल गया है, बोलने के लिए कौन जेल गया बताइए आप, कौन जेल गया, कौन जेल गया बताइए आप, कौन जेल गया बताइए ना, आप नाम
भारतीय जनता पार्टी
एक लाख बता दीजिए कौन जुल गया।
बताइए ना, आप विषय पे बात करिए, कौन जेल गया बोलने के लिए, बोलने के लिए कौन जेल गया, कौन जेल गया बताइए,
कितने ऊपर, मैं कह रहा हूं कितने समाजवादी पार्टी के ऊपर आपने मुकदमे लिखे, कितने मुकदमे लिखे बोलने के ऊपर। अगर भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ अगर कोई बोल दे तो वो देशद्रोही होता है।
कौन जेल गया बताइए ना, अरे कौन जेल गया बताइए, जेल कौन गया बताइए ना आप, कौन जेल गया बोलने में बताइए आप, नाम एक नाम बताइए, नाम बताइए, कौन किसके किसके ऊपर लिखा गया, नाम बताइए, नाम बताइए, नाम बताइए,
मैं बता तो रहा हूं, अगर भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ, मैं सुन लीजिए, मुकदमा नहीं लिखा गया, मुकदमा नहीं लिखा गया, मुकदमे नहीं लिखे गए, मुकदमे नहीं लिखे गए। न जाने हजारों समाजवादी कार्यकर्ता हैं, आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता हैं, कांग्रेस के कार्यकर्ता हैं। मैं
अरे हजारों बता तो रहे,
नाम
सूची भेज दूंगा आपको,
हजारों।
बताइए ना, कहानियां मत बताइए इखलाक जी,
मैं सूची भेज दूंगा आपको, मैं सूची
हाँ
डिबेट बैठे, गंभीर डिबेट है,
भेज दूंगा। डिबेट में बैठा हूं, गंभीर इसीलिए कह रहा हूं,
हाँ।
विषय पे बात करिए।
अनडिक्लेयर्ड
अच्छा,
एक नाम बताइए जो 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 बीजेपी को गाली देने के नाम पर जिस पर मुकदमा लिखा गया हो तो जेल गया हो, आप बताइए।
इमरजेंसी है, मैं कह रहा हूं अनडिक्लेयर्ड इमरजेंसी है ये। बीजेपी के नहीं, बीजेपी इस समय अपनी बुराई कभी नहीं सुन पा रही है, कभी नहीं सुन पाती है।
ये अगर हम सुन ना पाते तो आप बोल रहे होते, ये तरुणवा जी बोल पाते यहाँ तरुणवा जी ने जो बोला मैंने सुना बैठ करके, नहीं रुक
ये आप मैं कहता रहा हूं, आपके आपके जैसे सम्मानित व्यक्ति अगर हो, मैं विवेक भाई सुन लीजिए, आपके जैसे
आप
जाइए,
हर प्रवक्ता नहीं है आपकी पार्टी में।
अच्छा काम करते तो बड़ाई करते, अगर आप
आप बताएं ना,
आप
गलत काम
आप नाम बताएं,
नहीं देंगे प्रधानमंत्री को गाली,
करेंगे, देश की संपत्ति को
आप
क्योंकि आप
बेचने का काम करेंगे,
बताएं,
सम्मान करते हैं। आपकी
अपराध
आप बताएं,
पार्टी के न जाने कितने प्रवक्ता हैं जो
को बढ़ाने का काम करेंगे,
आप बताएं,
भारतीय जनता पार्टी के लोग हैं, जो कि पूरा प्रधानमंत्रियों को गाली
भ्रष्टाचारियों को अपने साथ मिलाने का काम
किस
दिया है, लगातार
करेंगे तो आपकी बुराई होगी,
प्रधानमंत्री को गाली दे रहा, कौन दे रहा गाली बताइए,
दिया है।
आपका मान सम्मान तो होगा नहीं।
राजीव गांधी को बोला है, इंदिरा गांधी को बोला है, नेहरू जी को बोला है, कितने अपशब्द बोले हैं।
क्या दिया गाली बताइए, क्या गाली दिया बताइए, आप क्या गाली दिया बताइए ना।
वो ये टॉपिक पे जिस दिन बहस होगी मैं दिखा दूंगा,
आप विषय बताएं, देखिए
जी
मैं जिस दिन बहस होगा उस दिन दिखा दूंगा।
विषय से डिरेल मत होइए, विषय जो चल
आप
जी
रहा, आप विषय में आप देखिए जो जिस तरह विषय में आप कूद रहे हैं, आप बताइए कि संविधान की किस धारा का उल्लंघन हो रहा है इस समय?
संविधान की बात करिए, आप संविधान की बात करिए। देखिए आप समाजवादी सोशल मीडिया सेल के ऊपर भी तो आपने मुकदमा लिख दिया, जे उनको बैठा दिया, मुकदमा लिखा तो भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ, तो उन्होंने, आपने उस चीज को निकाला।
गलत क्यों गलत लिखा गया क्या?
आप सुनने काम करिए, भारतीय जनता पार्टी ने निकाला, सरकार आपकी है, सरकार।
हमने नहीं निकाला, उन्होंने FIR, आप भी FIR कर, आपको किसी विषय पर आपत्ति तो आप भी जाते FIR कराने, कौन आपको रोक रहा था?
अब FIR तो आपकी गवर्नमेंट में ऐसी होती है जो दोषी है उसके ऊपर नहीं होंगी, और जो दोषी नहीं है उसके ऊपर तो ऐसे होंगे।
आप जाइए, आपको कौन रोक रहा है, आप जाइए।
बुलडोजर तो ऐसे चलाएंगे आप लोग कि जो दोषी है उसके
बिल्कुल
तो बोले दिक्कत है क्या बुलडोजर से?
ऊपर नहीं मुझे कोई दिक्कत नहीं है।
कहीं गलत चल रहा है बुलडोजर? कहाँ चल रहा बुलडोजर गलत
हाँ
आप अतीक पे चलाइए, आप मुख्तार पे चलाइए अपनी।
बताइए, कहाँ बुलडोजर गलत चल रहा बताइए आप,
हाँ
अरे मैं कह तो रहा हूँ, सुन लीजिए,
फिर दर्द किस बात का आपको है
हाँ,
मैं अब सुनेंगे विवेक भाई, अतीक पे चलाइए,
बताए बताए दर्द क्या है?
बताइए क्या बुलडोजर गलत चल रहा है?
मुख्तार पे चलाइए, ना जाने इतनी कोई गलत नहीं है।
हाँ, कहाँ दर्द हो गया, कहाँ गलत चल गया बताइए, फिर क्यों दर्द है?
मगर जो लोग इस समय भी भारतीय जनता पार्टी में हैं, जो आपराधिक हैं, आप जारी कर दिए, 100 लोगों के लिए जारी कर दिए आप, जो मोस्ट
जी
आप बताइए कहाँ
वांटेड क्रिमिनल है,
वीर भाई
चलवा दे बताइए, आप जहाँ बताइए चलवा दे,
आप 100 लोगों के लिए आप चलवा दीजिए।
कहाँ बुलडोजर गलत चला बता दीजिए।
आप मंत्री जी के जो जिन्होंने किसान को अपनी कुचला था गाड़ी से, उसके घर पे चलवा दीजिए।
आप बताइए कहाँ चलवा दे। लड़का उनका जेल में नहीं है
हाँ
लड़का जेल में क्या होता है?
तो किसके ऊपर चलवा दे?
अच्छा,
किसानों के आप उनके घर पे
जेल में चलवा दे।
हाँ
नहीं है, उनके नाम से उनका घर
जब व्यक्ति जेल में किसके ऊपर चलवा दे?
सही बात है।
नहीं है, उनके नाम क्यों ना चलवा दें?
क्यों चलवा दे, क्यों चलवा दे बताइए,
तो आप कैसे किसी लोगों के ऊपर,
हाँ
किसके ऊपर चलवा दे, किसके ऊपर चलवा?
उनके परिवार के ऊपर आप बुलडोजर चला सकते हैं?
जब अभियुक्त जेल में किसके?
कैसे नहीं चला सकते हैं? अभियुक्त जेल में है तो लगातार अभियुक्त तो हर जेल में है सबके, उनके घर में रिश्तेदारों पे बुलडोजर क्यों चलता है?
हाँ, कौन जेल है बताइए, कौन अभियुक्त जेल में, कौन अभियुक्त जेल बताइए आप बताएं, नाम बताएं ना, आप बहस करिए, नाम देके बहस करिए।
जो भी अभियुक्त है जिनके ऊपर मैं तो कह रहा हूँ भारतीय जनता पार्टी चलाए, भारतीय जनता पार्टी अपने मंत्री के बेटे घर पे बुलडोजर चला दे, आप चला दीजिए बुलडोजर।
आप बताइए कैसे चलवा दे, किस धारा में चलवा दे बताइए।
ना जाने कितनी सरकारी जमीन ऐसी है, मैं नाम ले बताऊंगा आपको, सूची दूंगा।
जब अभियुक्त, अरे भाई अभियुक्त आप बताइए, दीजिए दीजिए दीजिए।
मेरे ही घर के पास इतनी ऐसी जमीनें हैं जो राज्य सरकारी जमीन में आजकल आपके LDA द्वारा उनको सीज किया गया है, मगर हैसियत नहीं उनको गिराने की।
हाँ हाँ, किसका कौन सा मकान आप दीजिए, आप दीजिए।
ना जाने कितनी जमीन है, मैं दे दूंगा आपको सूची।
नहीं नहीं, कहानी मत बताइए, इस डिबेट में तथ्यात्मक बात करिए।
मैं गौरव भाई आपको सूची दूंगा, मैं आपको सूची दूंगा गौरव भाई,
आप मुझे सूची दीजिए, मैं
अच्छा, अरे इनको रेडी मैं क्या करूँगा
मैं आपको
कार्रवाई कराता
सूची का,
दूंगा सूची,
हूँ।
मुझे सब पता है,
ये
मैं दूंगा, मैं
मुझे
शोशेबाजी मत करिए,
सब पता है गौरव भाई,
सब पता है भाई, मुझे क्या सूची देंगे
ये कहानी मत बताइए।
मैं दूंगा हर चीज से,
जी,
नहीं नहीं, कहानी मत
हर तरीके से दूंगा, कहानी नहीं, मैं
मुझे सब पता है
बताइए।
चीजों को दूंगा। आप समझिए, कानपुर,
आपके पास जानकारी है, आप मुझे सूची दीजिए, मैं कार्रवाई कराता हूँ।
जी, मुझे सब पता है,
आप संविधान की बात करते हैं, आप संविधान की बात करिए,
भारतीय जनता पार्टी की सरकार में कोई बख्शा नहीं जाता,
मुझे सब पता है
आप संविधान की बात करिए, आपका
चाहे अपना हो चाहे पराया।
जी।
हम सम्मान करते हैं।
भ्रष्टाचार के पर जीरो टॉलरेंस भाजपा सरकार काम करती है।
तो अभी क्या भ्रष्टाचार हुआ है आप बता दिए।
अच्छा
गाजीपुर के अंदर आपके मंत्री के अति रोड पे आते हुए पेट में दर्द हो गया, तो या तो
आप बताइए
हाँ
कहाँ पे,
आपकी मंत्री झूठी है, विजय
जी
कहाँ पे,
लाख लक्ष्मी जी मुझे लगता नाम था उनका,
कहाँ पे, कहाँ पे
हाँ,
गाजीपुर में
क्या
चलो ठीक है।
विजय लक्ष्मी जी ने कहा, बयान दिया ट्विटर पे देख लीजिए, मैं दिखा दूंगा कि जिस रोड पे आया हूं उस रोड पे मेरी पेट दर्द होती है।
हो गया?
और हमारे ये राजभर जी की पार्टी के विधायक है जिन्होंने अपने जूते से रोड को खोद दिया, उस पर आप बात कर लीजिए। मैं आपका सम्मान करता हूँ भाई, आप सीनियर हैं, लगातार टीवी पे चल रहा है, हर टीवी ने उठाया है, जांच का विषय नहीं है, पूरी रोड उखड़ गई है, अपने जूतों से उखाड़ लिया भ्रष्टाचार।
आप विषय, आप जहां सवाल, जहां का विषय है, जहां
आप भ्रष्टाचार बात करिए, हम आपके साथ हैं।
का विषय है, आप बताइए, कार्रवाई करा देते, कौन रोक रहा है आपको?
करा दीजिए आप कार्रवाई।
आप दीजिए, कहाँ की रोड गड़बड़ बनी आप बताइए।
ना जाने हमेशा कोविड के टाइम से कितना भ्रष्टाचार हुई। हमारे शिवपाल सिंह यादव साहब ने, अखिलेश यादव साहब ने कहा कि अधिकारी भ्रष्ट है, पैसे लेके काम कर रहा अधिकारी।
देखिए कहानियां मत बताइए
मैं दूंगा आपको सूची, मैं दूंगा आपकी सूची, आप गिराइए, आप घर जितनी राज्य सरकार की जमीन है उनको गिराइए,
आप देखिए, आप बिल्कुल दीजिए, जहाँ की रोड गड़बड़ बनी आप दीजिए, उस पर कार्रवाई करा देते हैं।
हाँ
क्या करा दे,
गिरवाइए जमीनें आप लीजिए, जितनी राज्य सरकार की जमीनें घर बने लोगों के, व्यावसायिक चीजें बनी है।
खाली तो करवा रहे हैं, खाली खाली करवा रहे हैं।
आपके एलडीए के बीसी से मैंने शिकायत करी, मैं तो कह रहा हूं कि करा तो वो उसको गिराइए।
जो आप लोग कब्जा कर करके गए हैं, खाली करवा तो रहे हैं।
एलडीए बीसी से मैंने शिकायत करी, आपके क्षेत्र की जोनल अधिकारी हैं, महिला है, उनको मैं फोन करता हूं, मेरा फोन नहीं उठाती हैं।
जो लगा,
आप बताइए, व्यक्तिगत विषय है, मैं जनता के लिए, मैं अपने घर के या किसी के लिए नहीं, व्यक्तिगत आरोप नहीं।
ये आपका व्यक्तिगत विषय है, ये देखिए व्यक्तिगत, ये डिबेट व्यक्तिगत आरोपों के लिए नहीं है।
क्या वो सरकार के नौकर नहीं है, जनता के नौकर नहीं है?
नहीं, ये डिबेट व्यक्तिगत,
जी।
आरएलडी ये पीडब्ल्यूडी के मंत्री जी हो तो जनता के नौकर नहीं है?
देखिए आप ऐसा कोई विषय बताएं, आप विषय बताएं,
एलडीए के अधिकारी नहीं, क्या वो केवल चिन्हित करेंगे? जो सरकार कहेगी उनको गिराएंगे क्या?
इखलाक भाई वो आंकड़े मांग रहे थे, आंकड़े नहीं दे पा रहे
है? मैं
आप
आप।
गौरव भाई, मैं कह रहा हूं कि जो सरकार
तथ्यात्मक जानकारी दीजिए,
वो कह रहे हैं कहाँ बुलडोजर गलत चला बता
कहेगी उसका घर गिरा दो।
आप
सरकार,
दीजिए।
तथ्यात्मक जानकारी दीजिए,
वो कह रहे कहाँ बुलडोजर चलाना है।
मैं कह रहा हूं सरकार कहे कि उनका घर गिरा दो तो गिरा दो।
कहानियां मत बताइए, कहानियां मत बताइए।
अरे जो गलत हो उनका घर गिराइए ना आप।
जी
घर किसी का ऐसे नहीं गिरता है खिलाफ जी, घर बाकायदा अर्बन
है? अरे घर गिराइए, बंगला गिराइए, आप
जी।
एक्ट की धारा के तहत
घर गिराइए, बंगला गिराइए।
अच्छा अच्छा अच्छा, ये बताइए आप
गिरता है, गैंगस्टर एक्ट की धारा के तहत गिरता है, ऐसे नहीं गिरता घर किसी का।
राकेश सचान जी का 72 प्लाट है, जांच कर लीजिए, आप
तो हम बताइए, कैंसिलेशन का हो तो चुका ऑर्डर,
वो तो क्या है?
करिए। उनके पास क्या आय से अधिक संपत्ति नहीं है?
हो तो गया कैंसिलेशन का ऑर्डर, हो तो चुका कैंसिलेशन ऑर्डर।
प्रधानमंत्री जी ने, हमारे देश के प्रधानमंत्री जी ने
जिस राकेश सचान जी का नाम ले रहे हैं वो आपकी
हाँ,
हमारे
पार्टी में रहते हुए उन्होंने प्लाट लिया, जांच हो तो रही है ना।
अरे तो आपकी पार्टी में साफ हो गए क्या व्हाइट कलर?
हम कहाँ साहब दे रहे, आप ही की पार्टी में 72 प्लाट अलाट हुए हैं, उसमें जांच हो तो गई।
वही तो मैं कह रहा हूं, आप कर दिए कार्रवाई। हमारे देश के प्रधानमंत्री जी ने, हमारे देश के गौरव भाई प्रधानमंत्री ने कहा था कि ब्लैक मनी हम लाएंगे, इस बेस पे वोट मिला था।
आपकी पार्टी में हुई है इखलाक भाई, आपकी पार्टी में से तब हुई है। अच्छा
आप ले आते ब्लैक मनी, आप ले आइए ब्लैक मनी, हम आपके साथ हैं, हम देंगे आपका साथ।
अच्छा अच्छा अच्छा।
याद होगा आप सब लोग को, जब 14 में प्रधानमंत्री जी बने थे, पेट्रोल डीजल के दाम कम हुए थे, किसी ने विरोध नहीं किया था, सबने कहा था ठीक काम कर रहे हैं।
हम्म हम्म।
आज क्या कर रहे हैं आप? भाई से भाई को लड़ाने का काम कर रहे हैं, हिंदू सारस को और उससे दूरी करने का काम कर रहे हैं, मोर को दूर कर दीजिए आप।
कौन भाई भाई लड़ा दिया तो क्या कर दे, क्या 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 कर दे बताइए, क्यों कर दे,
है क्या उसको पिंजड़े में रख रखा था? अरे भारतीय जनता पार्टी का तो काम ही है कि भाई
नहीं क्या कर दे,
अरे वन्य जीव है भाई,
नहीं क्या कर दे बताइए।
से भाई में लड़ाइए और
सारस
अरे
आपस में सबसे
सारस
वन्य जीव है भाई।
लड़ाइए।
आपके घर ला के छोड़ दे,
<laughs> जिसका है उसके घर छोड़ दिए साहब, मैं
हाँ
क्यों छोड़ दे, क्यों छोड़ दे भाई, क्यों क्यों छोड़ दे, क्यों छोड़ दे, नहीं क्यों छोड़ दे बताइए आप भाई,
तो धन्यवाद करूंगा। वो जिसका है वो अपने आप चला जाएगा, मैं तो धन्यवाद करूंगा आपका, जिसका है उसके घर पे लाके छोड़ दीजिए।
चलिए ठीक है।
क्यों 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 छोड़ दे?
<laughs> वो जिसका है वो तो
दयाराम भाई बोले, दयाराम भाई,
नहीं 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 ये
घर लाके छोड़ दीजिए।
दयाराम भाई आप बहुत उंगली उठा रहे थे, उंगली
बताइए, एनिमल एक्ट भी नहीं नहीं गौरव जी
तो क्या एनिमल एक्ट
उठ गई है।
गौरव जी
हाँ बता दीजिए,
केवल सारस पे होगा, मोर पे भी
गौरव
हाँ
होगा?
जी गौरव जी
बता दीजिए।
हमारे नेता ने तो कहा है कि
हाँ
क्या क्या
आप सांड को भी पकड़ लीजिए, ना जाने कितने किसानों की फसल खराब कर दे, ना जाने आए दिन आप सुनते रहते हैं सांड
वन्य जीव गौरव जी
अरे
हमारे लोग एक्सीडेंट नहीं
गौरव
आप पकड़ लीजिए इखलाक
कर देते
देखिए एक
भाई, वो
हैं।
बात,
आपको वहां भी बोलेंगे कि आप FIR होगी
कितने लोग सांडों की से लड़ाई होते, अभी भी मैं
गौरव जी
जी।
दिखा दूं लड़ाई होते।
ये अपनी व्यक्तिगत भड़ास निकाल रहे हैं।
अच्छा बड़ा निकालना है।
वन्य जीव अधिनियम क्या करे, समाजवादी पार्टी कार्यालय में उसको आग लगा दे वन्य जीव
मैं
हाँ
अधिनियम को। अगर कर्मचारी वन्य जीव अधिनियम का पालन करा रहे हैं तो आपको दर्द है भाई, आपने ठीक उसकी रक्षा की, आपको धन्यवाद इसके लिए।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हाँ तो आप बोल लीजिए ना कि जैसे सारस पाले साड़ पाल ले, बोल लीजिए हम FIR नहीं करेंगे, बता दीजिए।
आप वन्य जीव अधिनियम के तहत नहीं नहीं वन्य जीव वन्य जीव अधिनियम नहीं नहीं
नहीं, साढ़ तो पूरा उत्तर
साड़
गौरव जी
प्रदेश,
छुटकारा ही मिल जाएगा साड़ों से।
भाई साहब पालिए क्यों नहीं पालते आप?
साढ़ तो उत्तर प्रदेश पाल रहा है, साढ़ तो उत्तर
पाल लीजिए साड़, नहीं बोलते दिया उन्होंने।
सार पालिए जो पालिए।
साढ़ तो उत्तर प्रदेश पाल रहा है। देखिए किस हिसाब से रोड पे साढ़ पाल रहा है, ना जाने कितनी मौतें हो रही हैं, कितने किसानों की फसल खराब हो रही है,
वन्य जीव अधिनियम के जो अधिनियम है गौरव जी,
ठीक है
उस पर
उसके तहत कुछ
ठीक है,
बात करिए।
पक्षियों को
आवारा
दयाराम कुछ बोल रहे हैं।
पालना प्रतिबंधित है,
पशुओं को आप करिए, मैं
ठीक है ठीक है, हो गया
नहीं पाल सकते आप।
धन्यवाद दूंगा।
हो गया, दयाराम बोलेंगे।
क्या करें, उसमें आग लगा दे?
आप आवारा पशुओं को रखिए।
वन्य जीव अधिनियम हमने बनाया है।
जी ठीक है ठीक है ठीक है
गलत बात है। आप किसी कानून को अपने व्यक्तिगत हित में तोड़ने की बात करते हैं, ये गलत बात है।
जी। दयाराम भाई, दयाराम भाई ठीक है, दयाराम भाई बहुत देर से उंगली उठा रहे थे, बोलिए जी।
देखिए, अभी हमारे सपा और भाजपा के साथी काफी देर से बड़ा गर्मा गर्म चाय जैसे होता है, गला साफ हो जाता, गला साफ हो रहा था, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
हाँ लड़ रहे थे। अच्छा अच्छा अच्छा, आप भी कर लीजिए।
करिए गला साफ, जनता से तो कोई लेना देना है नहीं समाजवादी पार्टी को।
अच्छा सर, अच्छा।
आपको बड़ा लेना देना है, अपने विधायक मंत्री बना ले बस, आपको बड़ा लेना देना है।
अभी हमारे साथी जो है सपा के साथी ने कहा था कि ये मुद्दों के चुनाव के ऊपर इन्होंने कहा था, और एसी और जो है इन्होंने ट्विटर की बात करी कि हमें सलाह ना दे।
हम्म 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 हम्म
और फिर इन्होंने चुनाव के गठबंधन को लेकर बात किया।
हम्म
चुनाव जो है मुद्दे का होता है, गठबंधन।
हम्म हम्म
जब हम समाजवादी के साथ गए थे ना, तो हक अधिकार के लिए गए थे, पिछड़ों को हक अधिकार कैसे
हम्म।
हाँ, तो हमने चाय पिलाया था तो आपको, आप चाय के लिए आए थे, हमने चाय पिलाया था आपको।
मिले। देखिए सुहेलदेव भारती, अब देखिए सुनिए, अरे भाई अखलाक जी सुनो भाई, देखो गलत बात है, गलत बात है, फिर आप बोल लो मैं चुप हो जाता।
आप बादाम मांगेंगे दूध, हम कहाँ दे पाएंगे आपको? आप अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष के बेटे को एमएलसी बनाने के लिए कहते हैं, हम कहाँ बना देते हैं एमएलसी? हम सबको लेके चलते हैं, सभी धर्म सभी जात को लेके चलते हैं।
अच्छा, एमएलसी बनाने की बोल रहे थे क्या लोग? एमएलसी बनाने की बोल रहे थे,
<laughs> अब इनसे पूछिए, आप इनसे पूछिए।
सुनिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए,
अगर लालच की राजनीति नहीं करनी होती तो आप रहते साथ में,
एमएलसी बनाने की बोल रहे थे दयाराम भाई? आरोप लगा रहा है आपके ऊपर, खुलेआम आरोप लगा रहा है आपके ऊपर भाई।
समाजवादी पार्टी अगर यही, सुनिए देखिए समाज, अब या तो इनको चुप करा लो तो मैं मुद्दे की बात कर लूं,
आप रहते साथ में, अगर आपको लालच की राजनीति नहीं करनी थी।
हाँ बोलिए बोलिए,
मैं इनके बीच में बोला नहीं हूं तो सुन लो, जितना बोलना हो पूरा आंख मूंद के बोल लेना, मैं बोलूंगा नहीं।
सुन लीजिए अगला। बोलिए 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 बोलिए।
इन्होंने कहा चुनाव के लिए हम हक अधिकार और मुद्दे की बात को लेकर के समाजवादी के साथ गठबंधन में आए थे।
हाँ अच्छा।
कौन सा था? अति पिछड़ों की नुमाइंदगी उत्तर प्रदेश में 38% है गौरव भाई।
हाँ अच्छा
उनके समाज के लोगों को हर विधानसभा में अच्छी खासी तादाद में वोट है।
अच्छा।
उस वोट के बल पे चाहे आज वर्तमान में भारतीय जनता पार्टी हो, उसने वोट दिया, भारतीय जनता पार्टी दूसरी बार सरकार में आई।
हम्म जी।
उसी अति पिछड़ों के वोट पे समाजवादी ने 4 बार सरकार बनाई, बसपा ने सरकार बनाई, कांग्रेस ने भी सरकार रखा, लेकिन वो अति पिछड़े लोगों को भागीदारी लखनऊ के विधानसभा में नहीं हुआ,
हम्म हम्म
अच्छा, आप जातियों के नाम गिनाएंगे, गिनाइए, जातियों के नाम गिनाइए, आप
उसकी लड़ाई थी। जब उत्तर प्रदेश में, सुनिए भाई सुन लीजिए, बीच में मत बोलो, सुनो कह लेना, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में
जी।
गिनाइए, जातियों के नाम गिनाइए, वरना अधूरी हो जाएगी डिबेट और बयान आपका।
जब पहला चुनाव का नाम आया तो आदरणीय नेता ओम प्रकाश राजभर आदरणीय अखिलेश यादव जी से कहते रहे कि आप कश्यप लड़ा दो, बंजारा लड़ा दो, बहेलिया लड़ा दो, अरक लड़ा दो,
हाँ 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 लीजिए। हाँ
अरे हमने आपको टिकट दिए थे, आप जिसको मन होता लड़ाते, वो
अर्कवंशी लड़ा दो, खगार लड़ा दो, बिहार लड़ा दो, राजवंशी लड़ा दो, तो
हाँ
हमारी पार्टी का विषय है।
इन जातियों का वो हाँ हाँ करते रहे।
अरे हम तो कह रहे हम लड़ाएंगे।
मध्यांचल लड़ाए और क्या नाम है बुंदेलखंड लड़ाए, किसी को इन्होंने टिकट नहीं दिया।
आप लोगों की बिना ये जातियों गिनाने से ना तो डिबेट पूरी होगी,
पूर्वांचल में
हाँ
ना तो कोई बयान पूरे होगा।
आते हैं, पूर्वांचल में जब
इन
हाँ
हैं तो इनको प्लस हुआ है।
जातियों के लिए आपने कौन सी लड़ाई लड़ ली,
अच्छा
गौरव भाई दूसरी बात, इन्होंने कहा गठबंधन की, 2017 के चुनाव में कांग्रेस ने इन्होंने गठबंधन किया तो 47 सीट आई।
इन जातियों के लिए आपने कौन सा काम कर लिया उस पर जवाब दीजिए। इन जातियों के लिए कौन सी लड़ाई कर ली, कौन सा काम कर लिया उस पर जवाब दीजिए। केवल बस टीवी पे बैठ के, मीडिया पे बैठ के, रोड पे खड़े होके बस जातियों के नाम गिनाना चाहेंगे, बस केवल जातियों के नाम गिना सकते हैं।
2019 के चुनाव में बहुजन समाज पार्टी के साथ समाजवादी ने गठबंधन किया तो इनको 5 लोकसभा सीट मिली और बसपा को 10 सीट मिली।
अच्छा।
ये हमको ये नहीं बता पा रहे हैं, जब हम 2022 में आपके साथ आए तो 111 प्लस हुए हैं। और सुनिए,
अच्छा।
अच्छा, वो आपने जिताई है।
आपको समझ में आ जाएगा। उसके बाद आरएलडी साहब जो हमारे बोले उनको समझिए, इन्होंने कहा कि
अरे तो मैं भी तो कह देता हूँ आपकी 6 पहुंची है,
हाँ
गठबंधन धर्म होना चाहिए। अब सुनिए गठबंधन धर्म भाई, अरे सुन लीजिए भाई,
समाजवादियों की बदौलत पहुंची, उस पर क्या कहेंगे?
हाँ
अरे आप भी तो सुनिए, आप ब्लेम लगाइए, आप ब्लेम लगाइए, आप ब्लेम लगाएंगे।
भाई सुनो भाई, गलत बात है ये, पहले सुनिए। अरे भाई सुन तो लो, सुन तो लो, अरे भाई सुनोगे अखलाक भाई, सुनोगे कि नहीं सुनोगे?
हाँ सुनेंगे सुनेंगे, बोले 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 बोलिए।
मैं चुप हो जाऊं क्या? सुन लीजिए, आप कह लीजिएगा।
हाँ
हमारे आरएलडी के साथी ने कहा कि गठबंधन में एक आवाज होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए।
हाँ
हमने स्वागत किया, इन्होंने बहुत बढ़िया बात कही।
हाँ हम्म हाँ हाँ हाँ
गठबंधन में हमको 16 सीट मिली, हम 6 जीते। गठबंधन में आरएलडी को 38 सीट मिले, 8 जीते।
हाँ
आप बताइए किसका परसेंटेज बढ़िया? सुन लीजिए भाई, धैर्य से सुनिए भाई।
हाँ हाँ सुना दीजिए,
हम मुद्दे की बात करते हैं, आप लोगों की तरह नहीं करते।
बहुत बढ़िया बात कही। अच्छा।
हमारा मार्क अगर अच्छा था तो हमारे साथ ऐसा तलाक की नौबत क्यों आई?
हम्म
ये
अच्छा,
दयाराम भाई
समाजवादी पार्टी तय करे, हमारे
मानते तलाक हुआ है।
एक सवाल ले लीजिए, एक सवाल ले लीजिए, एक सवाल ले लीजिए, एक सवाल ले लीजिए,
अखिलेश भाई बताए। दूसरी बात सुनिए, सुनिए दूसरी बात, आप अरे सुनो
हाँ
एक सवाल ले लीजिए, सुन लीजिए दयाराम भाई,
भाई, सवाल कर
हाँ
हम 47 से 111 पहुंचे, ये
लीजिएगा। मैंने आपसे सवाल नहीं किया, मैंने आपसे सवाल
हाँ
आपकी पार्टी ने हमें जिताया।
पूछा ही नहीं।
हाँ
मैंने आपसे सवाल पूछा क्या?
आप 16 से 6 पे रह गए। अरे आप 16 16 ले आते तब मैं मानता आपका वर्चस्व था
आपने हमें सवाल दिया, हम उसका
अभी
इतना।
जवाब दे रहे हैं।
जवाब जब पूछेगा पूछेगा
मैं तो कहता हूँ 16 पे समाजवादी
दूसरी बात, आज
अगला भाई,
पार्टी पहली बार जीते
समाजवादी पार्टी को
अभी पूछेगा आपसे, सवाल पूछेगा वो
हैं।
इसलिए दर्द उत्तर प्रदेश में है कि इनके राज्य में दंगा हुआ करता था, गरीबों के जो कब्जे हुए करते थे, रंगदारी मांगी जाती थी, वही सरकार में नहीं, इसलिए समाजवादी के पेट में दर्द हो रहा है।
जी। हाँ अच्छा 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 ठीक है, 1 लाख कुछ पूछ रहा है आपसे।
ये दर्द है, दंगा नहीं है, रंगदारी नहीं है, कब्जा नहीं है, इसलिए इनके पेट में दर्द
अच्छा ठीक है
हाँ मैं
हो रहा है। ये दर्द नहीं होना चाहिए।
दयाराम भाई, 1 लाख कुछ पूछ रहा है आपसे, 1 लाख पूछ रहा है।
ठीक। दयाराम भाई भ्रष्टाचार भी नहीं है, महंगाई भी नहीं है, मैं बता रहा हूँ भ्रष्टाचार भी नहीं, महंगाई भी
नहीं वो कुछ पूछ रहे थे आप लोग।
नहीं, मैंने कहा, मैंने सुनिए,
नहीं, और भी। अब सुन लीजिए, आप सुन लीजिए,
अरे
कहा,
आप सुनिए सुनिए
दयाराम भाई सुन लीजिए, सवाल लीजिए,
मेरी बात सुनिए,
सुनिए दयाराम भाई, दयाराम भाई
सवाल लीजिए, सवाल लीजिए भाई।
भ्रष्टाचार आज भी है, सुनो भाई, अरे भाई सुनो अखलाक भाई, अरे सुनोगे नहीं?
सुन लीजिए, दयाराम भाई सुन लीजिए, अब आप जवाब सुन लीजिए, पानी पी लीजिए, पानी पानी पी लीजिए थोड़ा, और सुन लीजिए मेरी बात।
मैंने कहा महंगाई आज भी है, बेरोजगारी आज भी है, अशिक्षा
बहुत देर से बोल रहे, मुझे लगता है आपका भी गला साफ हो गया
दयाराम
शिक्षा बिल्कुल
होगा।
भाई, दयाराम भाई
कम हो गया, स्वास्थ्य लोगों को मिल नहीं
दयाराम भाई सुनने
1 लाख कुछ पूछ रहे हैं
रहा।
का एक सवाल ले
आपसे।
मैं तो कह रहा हूँ बिजली की बिल सबसे ज्यादा
लीजिए सर, अरे एक
ठीक है, हो गया हो गया
बढ़ने जा रहा है, मैं तो
सवाल
हो गया
कह रहा हूँ
ले लीजिए मेरा,
हो गया हो गया हो गया।
बेरोजगारी चरम सीमा पे है,
अरे भाई
एक सवाल ले लीजिए मेरा,
कैसी बात कर रहे हो? अरे हम सब मुद्दों पे बात करते हैं, लेकिन समाजवादी पार्टी कहाँ बात करती है?
ये सदन नहीं है, ये प्राइम डिबेट है भैया। हो गया हो गया, मुझे
एक
वो आ जाती रामायण
पता है,
सवाल लीजिए,
में मानस को लेके आ जाती है।
मुझे पता है कौन कितने पानी में,
एक
आप बताइए,
ठीक है,
सवाल
यही तो कहानी
मुझे मत
ले लीजिए,
है समाजवादी पार्टी की।
बताइए।
आज
एक
ठीक है, हो गया दयाराम
विश्वास की
सवाल ले लीजिए,
भाई, हो गया
नुमाइंदगी उत्तर
सुनिए।
दयाराम
प्रदेश में नहीं है,
अरे
भार्गव, हो गया भाई, खराब मत कर डिबेट भाई, हो गया 1 लाख
उसके वोट के बल।
दयाराम भाई एक सवाल ले लीजिए, हम 47 से 111 पहुंचे, ये आप कहते हैं कि हमने पहुंचाया, 16 हमने आपको दी, 16 में 6 जीत पाए, अरे 16 में 16 जीत जाते तब आप वर्चस्व देखते, आपका प्रभाव भी जाते।
जी बोलिए। ठीक है, अच्छा,
मैं तो ये कहता हूँ 16 में 6 भी जीते और समाजवादी पार्टी की वजह से जीते, वरना एक भी ना जीतते।
हाँ, अच्छा, लीजिए
आप लड़ लीजिए चुनाव, आपकी हैसियत हो अकेले चुनाव आ रहा है
जी
गौरव भाई मुझे लाइन पे ले और बात
लोकसभा को चुनाव।
जी,
सुनिए, हम उत्तर देंगे इनकी बातों का।
मैं तो दावा कर चैलेंज करता हूं आपको,
हाँ
सुनिए, हमारे यहाँ भी उत्तर दीजिए।
चैलेंज करता हूं आपको, आप प्राइम टीवी पे बयान देंगे, आप
सुनिए, आप सुन तो लीजिए।
हाँ
अरे भाई अपना जवाब तो
पूरा सवाल ले लीजिए, आप प्राइम
हाँ
लीजिए। गौरव भाई इनको चुप कराओ, मैं इनको जवाब देता हूं।
टीवी पे बयान देंगे कि आपके नेता अकेले लड़ने की हैसियत में है लोकसभा को चुनाव?
हाँ
अब
बताइए, लड़ेंगे आप चुनाव?
हाँ,
जवाब दीजिए, दो सवाल पूछे मैंने।
सुनिए, अब सुन लीजिए, मैं दे रहा हूं जवाब। सुनिए सुनिए अखलाक भाई सुनिए, जरा धैर्य से सुनिएगा, बीच में बोलिएगा नहीं।
हम्म हम्म,
अब देखिए, आपने हमें 16 सीट दिया, ध्यान रखिएगा 16 सीट दिया, जिसमें 5 सीटें आपने हमें स्वतंत्र किया, बाकी सीटें आपने जो लड़ाए वो समाजवादी पार्टी के नेता थे, कार्यकर्ता थे, पदाधिकारी
जी,
अरे तो
थे। आपके यहाँ तय हुआ प्रत्याशी आपने जो है हमारे सिंबल पर चुनाव लड़ने के लिए भेजा।
आपका आत्मनिर्भर कहाँ चला गया था? आप न लड़ते गठबंधन में, हट जाते हमारे साथ।
सुन तो लीजिए,
अच्छा,
आप कहीं तो बादाम वाला दूध देख के ही साथ में थे ना कि सरकार बन रही है, जो मिले ले ले।
अरे भाई सुनो तो सही, अरे भाई सुनोगे अखलाक भाई, अरे सुनोगे, फिर सुनो, फिर सुनो, फिर सुनो, फिर सुनो।
<laughs> आप थे तो उसी लिए ना सर।
अरे कैसी अखिलेश भाई, कम से कम सुनो तो अखलाक भाई, सुनोगे नहीं क्या?
नाराज हो गए
सुनोगे नहीं?
जी,
सुन तो लो। हमने कहा हमें 16 सीट मिला, 5 हमें स्वतंत्र मिला, बाकी आपने जो 11 सीटें दी वो समाजवादी पार्टी के नेता कार्यकर्ता थे, सिंबल केवल हमारा था, नेता आपका समाजवादी पार्टी था,
हाँ हाँ, अच्छा, हाँ, अच्छा अच्छा, अब्बास वाली सीट भी वही थी,
अरे तो राजभर साहब एकदम।
पैसे का लेन देन समाजवादी पार्टी के कार्यालय में हुआ।
छोड़ दीजिए फिर वो सीटें
हमारे यहाँ आकर के आप वो प्रत्याशी आया कि बोले हमें माननीय अखिलेश यादव जी ने कहा इस सीट पे हम
गौरव भाई एक
जी,
चुनाव लड़ेंगे।
सवाल और आ रहा है इसमें।
अब हम गठबंधन में थे श्रीवास्तव भाई, हमको बता दीजिए गठबंधन धर्म का हमने पालन किया कि नहीं
बोलिए। चलिए हो गया, बहुत दर्द है, बहुत दर्द है।
गौरव भाई
किया? हाँ, 16 सीट हमें स्वतंत्र किए होते, हम आपको 16 सीट के जीत के दिखाते।
चलो ठीक है, वेद प्रकाश मिश्रा बोलेंगे, ठीक है, हो गया, दोबारा लूंगा आपकी बात को, ठीक है, वेद प्रकाश मिश्रा बोलूंगा भैया, बोलिए बोलिए भाई।
जी बताएं।
यहाँ पर विवेक भाई का कहना था कि वीर मिश्रा भाई जो बोल रहे हैं उसका कोई आधार नहीं है, केवल हवा में बात बोल रहे हैं। दयाराम भाई भी बोल रहे हैं, गठबंधन की बात करते हैं, गठबंधन के यहाँ सम्मान नहीं करते हैं। आपको 38 सीट है, इनको 16 सीट है।
देखिए, ऐसा है कि हमको 38 सीट मिली, इनको 16 सीट मिली, तो उस समय इनको इनकार कर देना चाहिए था कि हम 16 सीट पर चुनाव नहीं लड़ेंगे, हमारा गठबंधन खत्म, हम
हाँ
याद करिए, आदरणीय नेताओं प्रकाश
अपना अलग से लड़ेंगे।
हाँ
राजभर ने गठबंधन में कहा था अखिलेश यादव जी एक भी सीट नहीं देंगे तब भी हम
और हम देखिए दयाराम भाई, मैं आपके बीच में बोलता नहीं हूं,
हाँ,
इनके साथ रहेंगे।
इसलिए हमारी ये आदत भी नहीं है।
हमने गठबंधन धर्म निभाया था, ध्यान रखिएगा,
और आप गठबंधन धर्म न निभाते। अगर आपको लग रहा था कि 16 सीट मुझे कम मिल रही है तो आप मना कर देते कि साहब गठबंधन खत्म, हम अकेले चुनाव लड़ेंगे।
हमने गठबंधन धर्म निभाया। आदरणीय नेताजी ने कहा था अखिलेश यादव एक भी सीट नहीं देंगे तब भी हम गठबंधन में रहेंगे।
अगर
मंत्रिमंडल भी तो दिख रहा
हमने
आप अकेले चुनाव
था।
गठबंधन धर्म निभाया है।
लड़ने की हैसियत में नहीं थे या आपकी क्षमता नहीं थी तो आप 16 चुनाव 16 सीटें लेकर के और आप चुनाव लड़ने को तैयार हुए।
अच्छा, अरे हैसियत वाली कौन सी बात बोल रहे हैं आप, बड़ी पार्टी है भाई। हाँ, अच्छा, हाँ,
दूसरी बात, जब गठबंधन था तब आपने कहा कि 5 सीटें मुझे मिली और 11 सीटों पर समाजवादी पार्टी ने अपने नेताओं को मेरे सिंबल पे चुनाव लड़ाया।
डिबेट में
आप इस बात के ऊपर क्यों तैयार हुए? आप कह देते या तो आपके पास कार्यकर्ता नहीं थे या आपकी मजबूरी थी, क्या था ये तो
अच्छा जी, अच्छा,
देखिए, ये
आप स्पष्ट कर सकते हैं।
चलिए
आरएलडी की बौखलाहट यही समझ में आती है।
हमने अगर 38 सीट ली थी तो हमने 38 सीटों पर चुनाव लड़ा।
अरे भाई आपने 38 लड़े, 8 जीते तो आप बताइए ना, हमें गठबंधन धर्म आप समझाएंगे?
जनादेश मेरे पक्ष में आया या विपक्ष में आया यह अलग विषय है,
ये
श्रीवास्तव फोटो
लेकिन आपके पास अगर कार्यकर्ता नहीं थे तभी तो आपने समाजवादी पार्टी की नीति रीत के आधार पर ये तय किया कि ठीक है साहब, आप हमको 16 सीट दीजिए और 11 सीटों पर आप अपने ही नेता मेरे सिंबल पर चुनाव लड़ाइए।
आरएलडी जो है हमें समझाएगी गठबंधन धर्म कि 38 सीट लेकर के 8 जीते हो, 16 सीट लेकर 6 जीतने वाला आप बताइए किसका मार्क अच्छा है, परसेंटेज कौन दे रहा है? दूसरी बात, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में आप लड़ाई कितने सीट आई, आप मध्यांचल लड़ाई कितनी सीट आई, आप बुंदेलखंड
मैंने तो ये बात नहीं कही। 38 सीट हमने
ठीक है,
लड़ाई कितनी सीट आई।
ली और
ठीक है, तरुण
आंकड़े उठा के
38 सीटों के ऊपर
श्रीवास्तव बोलेंगे आखिरी
देखिए,
हमने अपना कार्यकर्ता
खबर।
पूर्वांचल में जब
लड़ाया और
ठीक है, हो गया,
आप आते हैं तब जाके
जी
चुनाव लड़ाने के बाद
सबकी पता है, सबकी पता।
हमारे रिजर्वेशन
हम भले ही 8 सीट
तरुण श्रीवास्तव बोलेंगे,
के बाद
जीत करके आए।
समय हो गया,
समाजवादी पार्टी को सीट
ये तो
समय हो गया,
बढ़ी है।
सरकार का
डिबेट जल्दी खत्म
किस पे बढ़ाई गई है?
जनादेश था
करनी मेरे को। ठीक है,
देखिए गौरव जी,
कि जो जनता ने हमें जनादेश दिया उसको हमने स्वीकार किया।
ठीक है, ठीक है, तरुण श्रीवास्तव बोलिए। ठीक है,
आपकी अपनी मजबूरी थी, आपकी अपनी व्यवस्था थी, तो आपने इस तरीके का
ठीक है, तरुण श्रीवास्तव बोलिए,
नहीं, आरएलडी की
एक
जी जी
बोलिए।
कोई मजबूरी नहीं है,
जी
पार्टिसिपेट तैयार किया था।
आरएलडी की कोई
ठीक है धर्म भाई, हो गया, हो गया,
नहीं तो आप मतलब मना
मजबूरियां नहीं है भाई,
धर्म भाई में हो गया,
कर देते,
आरएलडी की
हो गया, हो गया धर्म भाई
इनकार कर देते कि साहब हम चुनाव नहीं
जाए तो मैं अपनी बात रख सकती हूँ।
जी।
लड़ेंगे और आपके कैंडिडेटों को अपने सिंबल पर चुनाव नहीं लड़ाएंगे।
ठीक है, तरुण श्रीवास्तव बोलेंगे। ठीक है,
पैनलिस्ट साथी, हाँ देखिए वो
अरे भाई सुनिए, राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने कहा था
बोलिए
शांत हो जाए तो मैं अपनी बात रखूं।
एक भी सीट नहीं देंगे तब भी हम गठबंधन में
धर्म भाई,
देखिए
रहेंगे।
धर्म भाई शांत हो जाइए प्लीज, बोलिए
कम से कम नेताओं के
आरोप और
तरुण श्रीवास्तव।
जवाब को तो रखो,
प्रत्यारोप, देखिए
हो गया, हो गया, अरे मुझे पता है भाई, अलग
भाई पानी पी लीजिए, पानी
नहीं नहीं, आपके
हो गए, मुझे
पानी पी लीजिए।
पास कार्यकर्ता नहीं थे
पता है तलाक हो चुका है, ठीक है,
देखिए
या आपकी
मुझे पता है तलाक हो चुका है भाई,
अब ये
मजबूरी थी।
ठीक है, ठीक है, हो गया,
आरएलडी वाले सपा वाले हमको बताएंगे,
आपने 16 सीटें लेकर
गौरव
अरे हो गया
के 11 सीटों पर
जी ऐसे तो मैं बात नहीं कर पाऊंगी
बेर भाई, हो
समाजवादी
अगर वो दो
गया
पार्टी के नेताओं को
पैनलिस्ट अगर हमारे साथी ऐसे
जी,
चुनाव लड़ने के लिए हामी क्यों भरी?
हमारे बोलते रहेंगे।
बेर भाई,
और अगर आपने सहमति दी थी तो आज फिर दर्द किस बात का?
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, बोलिए तरुण जी, बोलिए
इसलिए दर्द है। अगर हमारा चुना हुआ
हाँ जी गौरव जी,
जी, बोलिए।
नेता लड़ता तो हम 16 के 16 जीतते,
देखिए आरोप और प्रत्यारोप तो
जरा भाई आवाज डाउन कीजिए जी, जी
हमारा चुना हुआ नेता लड़ता
चलते रहेंगे,
जी
16 के 16 जीतते।
लेकिन हमारा मेन अब जो समय है, जो
ये दर्द है हमें, ये समाजवादी को दर्द नहीं है।
जी
मुद्दा है, वो निकाय चुनाव का होना चाहिए,
हमारे नेता हमारे पहलवान लड़ने को तैयार थे,
जी।
क्योंकि जो पिछला चला गया वो चला गया।
लेकिन थे तो आप लोग वहां समाजवादी कार्यकर्ता
जयराम भाई चुप हो जाओ, कोई नहीं सुन
और वैसे भी
टिकट के भेजते थे।
रहा आपकी बात को, सब नाराज हो गए, सब तो तलाक हो गया, ठीक है जी
कुछ पार्टियां तो बिन पैंदी की लोटा होती है, वो कभी इधर कभी उधर, ये सब चलता रहता है, ये सब चलता रहेगा।
जी,
लेकिन मेन मुद्दा है जो नगर निकाय में और जो नगर निगम में जो भ्रष्टाचार है उसको कैसे खत्म किया जाए।
हाँ जी जी,
तो उसको खत्म करने का खत्म कैसे किया जाए, तो ये जो सरकार बैठी हुई है, वो सरकार बैठी है वो तो खत्म करने वाली नहीं है।
बीड़ा हमारी पार्टी उठा रही है, ठीक है जी जी,
तो आम आदमी पार्टी इस बार बहुत मजबूती से चुनाव लड़ेगी और हम इस भ्रष्टाचार को खत्म करेंगे जैसे हम दिल्ली
ठीक।
जैसे शराब घोटाले करके खत्म किया भ्रष्टाचार,
में कर रहे हैं। तो जनता हम पर भरोसा दिखा
अच्छा,
आबकारी विभाग में जैसे मनीष सिसोदिया जी भ्रष्टाचार खत्म कर रहे थे,
रही है, जनता हम पर भरोसा दिखा रही है।
ब्रजेश शास्त्री बोल रहे हैं आपकी बात पर,
और
आबकारी विभाग में जैसे भ्रष्टाचार मनीष जी ने खत्म किया, मनीष सिसोदिया जी ने
जी
हाँ
खत्म करते करते खुद भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ गए और तिहाड़ जेल पहुंच गए, उसी तरह खत्म करेंगे क्या तरुणा जी?
अच्छा, हाँ
देखिए जिसके घर खुद शीशे के होते हैं वो दूसरों के घर में पत्थर नहीं फेंका करते,
लीजिए, सीधे कह रहे हैं आपके, ठीक है,
शीशे के घर जिसके वो तो दिखाई दे रहा है कौन लोग लगातार जेल की यात्रा कर रहे हैं।
है ना। आप पहले उनका अपराध जो है सिद्ध कर दीजिए। जब आप उसका अपराध सिद्ध कर देंगे तब आप आगे
सत्येंद्र जैन 9 महीने से जेल में है, 22 एप्लीकेशन रिजेक्ट हो चुकी है।
चलिए हो गया। आप सभी का इस कार्यक्रम में जुड़ने के बहुत धन्यवाद।
बोलते हुए अच्छे लगते हैं सारे।
तो यह चर्चा थी निकाय चुनाव पर, चर्चा थी यहाँ पर मुलाकातों के दौर पर, और चर्चा थी यहाँ पर व्यवस्थाओं पर। कौन पार्टी यहाँ पर जनता की बात रखेगी, जनता का किसको जनाधार मिलेगा, और निकाय चुनाव में कौन सी पार्टी यहाँ पर सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभरेगी। पर सबसे महत्वपूर्ण बात यहाँ पर यह है कि जब तक हम आगे की रणनीति नहीं बनाएंगे, बेहतर संगठन को मजबूत नहीं करेंगे, जनता की बात नहीं करेंगे, तब तक आपको बेहतर स्थिति मिलने को नहीं मिलेगी। क्योंकि यहाँ पर अगर बात करें तो संगठन मजबूत होना चाहिए, रणनीति मजबूत होनी चाहिए और सबसे महत्वपूर्ण बात जनता के मुद्दों की बात होनी चाहिए। मुलाकातें चलती रहेंगी, दौर चलता रहेगा, पर सबसे महत्वपूर्ण बात है कि उन मुलाकातों के दौर में जनता के मुद्दों की बात भी होनी चाहिए, जो अब तक फिलहाल नजर नहीं आ रही है। तो आज की चर्चा में इतना ही। नमस्कार।